स्वागत है बच्छे महामेरथन में और आजादी के पच्छत्र में जो आपको अम्रित महोत सब मनाया जा रहा है उसकी भी धेर सारी सुखामना है अपनोंको गुरुबडी सामने है मूब आये खड़ा हुआ है बहुत जल्दी गुरुबडी सरकार दोरा निप्टा दिया जाएगा गुरुबडी के एक्जाम तो अंतिम चरण है आपका और लगातार मैं ये बताता रह रहा हूँ आपको कि देखे हम लोग जो है हमारी जो संक्स्था है कमट्सेंट वियो लर् आई है कि जितना समय आपको बचा हुआ है उसमें आपको ज्यादा से ज्यादा लाब पहुंचे इसके लिए रुक्मिनी प्रकासन पर मैंने आपको साइंस स्पेसल जो मेरी किताब आई हुई है उसका भी मैं डिसकेसर लगातार करा रहा हूँ आपनों को तो नुमेरिकल्स जो है कंप्रेशन फ्यू लर्निंग एकेड़ी पर मंडे टू फ्राइडे आपको सुबाच छे बजे नुमेरिकल्स का भी सेशन में लेके आ रहा हूँ तो प्रयास यह है कि अधिक से अधिक कुस्षन आपको मिले लेकिन यह जो महामेरतन है यह सभी एक्जाम के लिए टाक करने के लिए और दरोगा जो आपका ड्रीम बहुत सारे बच्चों का ड्रीम है जो मेरे से जुड़े हुए हैं लगातार बोलते रहता है कि सर दरोगा का कुस्षन जादा से जादा बनना चाहिए मेरे से साइंस का तो एकदम तयार हो जाएए तेख है कल भी मैं एक इस कुस्षन बच्चे अबर और साइंस के पूछे गए थी यह मैं नहीं बोल रहा हूं कि हर एक्जाम में इतना ही पूछा जाएगा लेकिन उस एक्जाम में 36 कुस्षन थे मेरा साइंस का क्राटेरिया जो है वो थोड़ा सा डिफरेंट है क्योंकि मैं साइंस में ठीक आप आपको 20-22 कुस्षन आपके दरोगा पिर्टी में 30 कुस्षन फिक्स है आपके विपीएसी में तो सोचिए कि कितना ज़्यादा परिमान है ठीक है लगभग आपको 20% इसका जोर है साइंस का तो यह महामेराथन मैं इस तरह से फ्रेम करके लाया हूँ आपके लिए इसमें ऐ से कुस्षन डाले गया है कि जो सीधे आपके एक्जाम में आएंगे और मैं जो कंसेप्ट आपको बताऊंगा अगर इस पर आप ज़्यादा देते हैं तो आपकी सफलता सुनी से चलिए हम लोग ज़्यादा बात ना करके एक बार फिर से सौतनता दिवस की पूर्व संध्य और सभी बेरजगार जितने भी मेरे चात्र हैं मेरे क्या कह ये जितने भी सिस हैं उसको आपको निश्चल जूप से सफलता मिले ऐसी मेरी कामना है चलिए आगे बढ़ते हैं पहले कुस्षन पढ़ाते हैं देखे लाजवा प्रशन बेटा क्या है कुस्षन भाई ठीक है लाजवाब हो गया क्यों लाजवाब हो गया प्रशन ही लाजवाब है अब आपको जानना पड़ेगा पहले जानना पड़ेगा कि सबसे ये आपकी प्रथिवी है ये क्या है आपकी प्रथिवी है एकदम ध्यान में रखेगा बिटा कभी भूलेगा नहीं ठीक है कै जैसे नहीं भूलेंगे ये देखें प्रत्वीस से ऊपर जो कख्छा होता है उसको क्या बोलते हैं उसको बोलते हैं lower earth orbit इसको बोलेंगे lower earth orbit बोलेंगे LEO कहते हैं और इसका जो यह होता है आपको zero kilometer प्रत्वीस से ले ले लिए इसे 0 किलमेटर से स्टार्ट कीजिए और 2000 किलो मिटर की उँचाई होती है और इसी में आपको क्या है तो बच्चे इसी में आपका आपका International Space Station है बार बार कुछेगा कि अंतरास्थी Space Station किस कच्छा में तो आपको LEO में Low Earth Orbeats में तो एक किलोमेटर से कहां तक बच्चे 2000 किलोमेटर के उचाई पर यह है अब देखिए निमन भू कक्छा हिंदी में बात करें तो निमन भू कक्छा भू कक्छा हो गया बहुत अची बढ़ते हैं आगे बढ़ते हैं दूसरा देखिए यह आपका कौन सा हो गया तो यह मेडियम अर्थ और्बीट हो गया मेडियम अर्थ और्बीट हो गया ध्यान में रखेगा मेडियम अर्थ और्बीट कितना किलोमेटर तो 200 किलोमेटर से उठेगा 2000 किलोमेटर से बीच में जो है ये क्या ये जो और्बीट है इसको मीडियम अर्थ और्बीट कहते हैं अब देखे इसी में 35,800 की उचाई पर कितना 35,800 की उचाई पर ये वाला ये वाला इसी को बोलते हैं क्या बोलते हैं इसको बोलते हैं भू ऐस्थाइटिक कच्छा कितना बोला मैंने तो वो ऐस्थतिक कक्षा की उचाई मैंने कह दी कितना तो बच्चे 35,800 किलोमेटर एकदम ध्यान में रखेगा 35,800 किलोमेटर हो गया अब देखे क्या कहते हैं अब इससे उपर बढ़िए इससे उपर अगर हम बढ़ते हैं तो यह हो गया ग्रेवयार्ड और्बीट कौनसा ग्रे और्बीट कहते हैं एकदम किलियर है कंसेप्ट बच्चे मैंने क्या कहा मैंने कहा निम्न कक्षा जो है वह होगा जीरो से लेकर के 2000 किलोमेटर एकदम ध्यान में रखेगा मध्यम कक्षा 2000 से लेकर के कितना तो बच्चे 35,786 आपको भूई स्थिर कक्षा तो 35,800 किलोमेटर इतने ही किलोमेटर पपा है जाएगा और प्रित्वी से देखने पर इस्थर दिखाई देगा इस कक्षा में और आपको क्या होगा 24 घंटा होगा इसका आवर्तकाल और क्या होगा तो बच्चे जेनरली भूई स्थर कक्षा में केबल और केबल संचार उग्रह होते हैं ये सबसे पहले कौन होगा कहरा है प्रित्वी से बढ़ती दूरी के क्रम तो सबसे पहले दो नंबर उसके बाद क्या होगा दो नंबर ही पहले किसलिए आंसर हो जाएगा कौन सा सी नंबर हो जाएगा तेक है एकदम ध्यान में रखेगा देखे क्या-क्या मैंने बताया आपको आपके लिए बहुत बहुत important है note down कर लिजेगा कक्छा पृत्वी से उपर कक्छाओं का क्रम एकदम याद रहनी चाहिए आपको और मैंने क्या बताया बटा तो ध्यान में रखे है भूँ इस्तर कक्छा में जो भी पिंड होंगे उसका आवर्तकाल 24 घंटा होता है और तिक उसकी उचाई 35,800 किलमेटर होता है और इसमें जो भी उपग्रा होंगे उसका उपयोग हम लोग संचार के छेतर में करते हैं किसमें करेंगे संचार में करते हैं तो ये ध्यान में आपको रखनी चाहिए निम्न भूख अक्छा में क्या होता है तो आपको जब भी किसी भी उपग्रा को प्रक्षेपित करना होता अंतरिक्ष में तो इसको हम क्या बोलते हैं तो बच्चे ग्रवियार्ट का अक्छा पहले क्या करते हैं उसका कक्छा बनाते हैं गुमते गुमते आचानक वो क्या होगा तो इसको बोलते ग्रवियाट का अच्छा तो ध्यान में रखिए बहुत बहुत इंपोर्टेंट है आंसर हो गया सी नमबर चलिए देखते हैं नेक्स्ट कुस्टन को एक दम याद रखना बच्चे यहाँ देखिए नमलकित में से कौन सा आवारा ग्रह या निस्कासित ग्रह है यह क्या हो गया आवारा ग्रह या निस्कासित ग्रह है रोज प्लानेट बच्चे बहुत अच्छा कुस्टन है कैसे अच्छा कुस्टन है तो वह ग्रह जिसका वह ग्रह जिसका क्या होगा जिसका निश्चित प्लानेटरी सिस्टम नहीं हो बगसे एकदम पता है कि ऐसा ग्रह जिसका अपना सोलर सिस्टम नहीं है सोलर सिस्टम में नहीं है वो क्या है ऐसे घूम रहा है इधर उदर घूम रहा है तो that planet is no less क्या खालाएगा वो वो खालाएगा आपको वहगरा जिसका क्या कहा मैंने वहगरा जिसका निस्चित जिसका निस्चित प्लानेटरी पैटर्न नहीं हो निस्चित क्या नहीं हो तो प्लानेटरी सिस्टम नहीं हो प्लानेटरी सिस्टम नहीं हो कभी ये कहीं पर घुमेगा कभ एक दम ध्यान में रखेगा नहीं हो ऐसे प्लानेट को हम क्या कहते हैं तो बच्चे ऐसे प्लानेट को रोज प्लानेटी आवारा ग्रह कहा जाता है एक दम ध्यान में रखेगा आवारा ग्रह कहा जाता है एक दम ध्यान में रखेगा आवारा ग्रह इसको कहा जाता है एक दम जो एक तारा मंडल में अपने पड़ेसियों की कछा के लिए समस्याउत पन करता है गलत बात है बच्चे ठीक है दो तारों की परक्रिमा करता हुआ एक ग्रह यह गलत बात है अब देखिए मेरी बात समझिएगा मैं थोड़ी सी और अंदर चलता हूँ देखिए बच्चे यह आपका सूर्ज है सूर्ज के तुरंत बाद आपको क्या है हमारा हमारा गलक्सी है मंदाकनी या दुख्द मिखला या मिलकी वे गलक्सी में हम रहते हैं और यहां देखिए यह क्या हो गया तो यह बच्चे सनी और अरुन और क्या हो गया वरुन हो गया यह आपको कुल मिलाकर के आठ ग्रह है बच्चे सभी पस्सिम से पुर्व की ओर चक्कर लगाते हैं सिवाए आपको सुक्र पूरब से पस्सिम ठेकर उसके बाद अरुन पूरब से पस्सिम बाकी सभी ग्रह जो है वो चक्कर ल प्लानेट है यानि बोना ग्रह है और इसको IAU ने अंतरास्टिय खगोल संक्स्था ने क्या किया ग्रह की सिरेनी से बाहर कर दिया गया और कर दिया और ग्रह के लिए ग्रह कोई भी पिंड होगा उसके लिए तीन मुख आपको गुन बताए पहला गुन क्या है तो वह पिंड वहाँ आकास ये पिंड जो एक निस्थित पैटर्ण पर निस्थित सोलर सिस्ट्रम में किसी तारे के चारों तरफ चक्कर लगा है पहली बात दूसरी बात क्या कि उसका निस्थित ध्रमान हो तीसरी बात क्या कि वह बार-बार दूसरे ग्रहों की कख्छाओं को नहीं काट क्योंकि मैंने आपको बताया है कैपलर ने ग्रह गती का नियम दिया था और कैपलर के ग्रह गती नियम के अनुसार जैसे जैसे ग्रह की दूरी सुड़ से बढ़ती है या बार बार दूसरे ग्रहों की कख्षाओं को काटता है तो बच्छे ध्यान में रखनी चाहिए आपको चलिए देखते हैं नेक्स कुस्सन को क्या कह रहा है बीटा च्छे में इलक्टोन उत्सरजन के साथ निमलकित में से कौन सा उप्रमानुकन उत्पन होता है अच्छा कुस्सन है बिटा चलिए पहले हम लोग देख लेते हैं ध्यान दीजे मेरी बात पर थोड़ा सा ध्यान तो मज़ा आएगा यहां देखिए सबसे पहले की क्या बात होती है कि बीटा 6 कहा सुथपन होगा तो अलफा, बीटा और गामा यह तीन प्रकार का अच्छे होता है और यह करता है रेडियो सक्रिय पदार्थ रेडियो सक्रिय पदार्थ करेगा अगदम ध्यान में रखना बच्छे कौन करेगा तो रेडियो सक्रिय पदार्थ करता है कौन कौन सा च्छे करेगा तो अलफा, बीटा और गामा च्छे करेगा अब देखिए अलफा अलफा की बात कीज़े अलफा यह क्या है हिलियम आयन है He2an है और dhanatmak kan है कौँ सा kan है? dhanatmak kan होता है छली बिटा और beta देख लिजे beta जो है beta beta ये दो प्रकार का होता है एक होता है beta positive और एक होता है beta negative होता है ध्यान दीजे बच्चे एक हो गया beta positive दूसरा क्या होगा? beta negative हो गया जब भी बीटा पोजिटिव की बात करेगा, तो ये प्रोटोन का अच्छा है करेगा, किसका? प्रोटोन, और यहां क्या होगा बच्चे? यहां निकलेगा जो कन, वो कौन-कौन सा कन निकलेगा, तो एक निकलेगा पोजिटिरोन, क्या निकलेगा? पोजिटिरोन, और नूट एलक्ट्रोंस होता है और यहां पर क्या होगा तो आपको यहां हो जाएगा आपका एंटी न्यूट्रों एंटी न्यूट्रीनो याद रखे बचे एंटी न्यूट्रीनो कन बाहर निकलता है कौन कन बाहर निकलेगा तो एंटी न्यूट्रों और एंटी प्रोटों याद रख च्छाय में अगर positive है तो positron और neutrino और आपको beta negative है electron है तो anti proton और anti neutrino निकलता है अब देखें कोशन क्या कर रहा है बीटा च्छाय में electron यहाँ देखें कह दिया है बीटा च्छाय में क्या electron जब बाहर निकलेगा तो क्या होगा positive तो है नहीं electron निकला यह negative हो गया तो negative के साथ क्या निकलेगा anti neutrino बाहर निकलेगा बच्चे अब यहाँ गामा देख लेते हैं गामा क्या है तो गामा जो है आपक जिसमें, जिसमें केबल क्या हो, जिसमें आपको, ठीक है, स्पीन हो, ठीक है, और ये मासलेस हो, चार्जलेस हो, मासलेस और क्या होगा, चार्जलेस होगा, ऐसे कन को, हम क्या कहते हैं, चार्जलेस होगा, ऐसे कन को, हम क्या कहेंगे, न्यूट्रिनो कहते हैं, पॉली ने इसक रखना बिटा और ये भी आपको ध्यान में रखना है कि प्रोटोन प्रोटोन जो है किसी भी तत्यो के परमानू में जितना प्रोटोन होता है वही उसकी परमानू संख्या होती है अब देखिए यहां क्वार्क पर बात करते हैं क्वार्क आपको प्लस टू इवाइट फ्री यानि यह के रेसिप्रोकल ऑफ चार्ज उन एलक्टोन होता है और यह जैके मैनस इबटा थ्री होता है इसको अब क्वार्क कहते हैं और इसको डाउन क्वार्क कहते हैं इसको क्या कहेंगे अब क्वार्क और इसको डाउन क्वार्क कहेंगे और क्वार्क की खोज किसी ने की थी तो बहुत important है और बार-बार आपसे question पूछेगा तो बीटा छे में इलक्टोन उस सरजान के साथ नेमलकित में से कौन सा उपकर्ब उप परमानुकन साथ उत्पन होती हैं तो यह उत्पन होगा anti-neutron क्वार्ग भी मैंने बता दिया कि यही एक ऐसा कन है जिस पर आवेज जो है रिसी प्रोकल में होगा ब्युतकरम में होगा प्लस ट्वी वाई थ्री और मैनस इवाई थ्री होगा निट्रिनो की खोज पॉली ने किया था प्रोटोन की खोज फिर रदरफोर्ड ने किया था क्वार की खोज मरे गिलमन और जॉर्ज जिविग ने किया था तो यह ध्यान में आपको रखनी चाहिए तो बच्चे इसका अंसर क्या होगा anti-neutrino होगा बहुत important है और बार-बा धारिता का मतरक है विद्धुत धारिता का मतरक क्या होगा फेराड हो गया कैसे सी बराबर क्या होता है तो क्यू बाई वी होता है और यहां क्या होगा तो कुलॉंब पर वोल्ट कुलॉंब पर वोल्ट होगा याद रखिए इसको और ओम क्या है प्रतिरोध का मतरक है प्रत चुम्बकिया फ्लक्स की काई क्या होती है वेबर क्या होगा चुम्बकिया फ्लक्स की काई होती है चुम्बकिया फ्लक्स की काई हम किसको कहते हैं तो वेबर को चुम्बकिया फ्लक्स की काई को हम वेबर कहते हैं एकदम ध्यान में रखेगा और एक चीज़ और ध्यान में र लीजी तो यहाँ देखिए क्या हो जाएगा वोल्ट सकेंड पर एंपियर वोल्ट सकेंड पर एंपियर याद रखना बच्चे यानि हैंरी बरबर क्या होता है हैंरी बरबर क्या होगा तो बच्चे याद रखना है वोल्ट ठीक वोल्ट इंटू सकेंड पर एंपियर वोल्ट उत्रेरन गुनांक का मतरक क्या होता है है नरी होता है तो यह ध्यान में आपको रखनी चाहिए बार-बार आपसे कुछन पुछेगा उत्रेरन या मैंने इंगलिस में कहा है इंडक्सन क्या कहा है इंडक्सन या मैंने क्या कहा सेल्फ इंडक्टेंस का सेल्फ इंडक्टेंस का या मैंने क्या कहा mutual inductance का सब के मत रख क्या होंगे तो सब के मत रख को गए कौन Henry होगा बिटा Henry का क्या होता है तो volt second per mpr भी Henry को कहा जाता है तो यह ध्यान में रखिए बार बार इसको repeat करता हूँ मैं और बताता रहता हूँ आप लोगो चलिए नेक्ष कुशन देखते हैं क्या कहा रहा है policy themia dash से समधी था अच्छा कुशन है बच्चे यहां देखिए मैं आपको एकदम याद रखना है 3-4 बाते पहली बात क्या RBC की संख्या ठीक है बढ़ गई तो policy themia होगा RBC की संख्या अगर घट गई तो anemia हो गया क्या हो गया ए-ni-mi-ya हो गया चलिए बच्चे फिर देखिए WBC की संख्या बढ़ गई तो क्या होगा यह हो गया leukemia blood cancer बोलते हैं leukemia blood cancer बोलते हैं बिटा क्या बोलेंगे blood cancer rakt cancer rakt cancer कहा जाता है इसको अच्छी बात और WBC की संख्या अगर घट गई इसको बोलते हैं क्या lycopenia क्या बोलते हैं lycopenia कहा जाता है lycopenia कहा जाता है एकदम ध्यानब रखेगा अब देखिए अब देखिए बटा तेक है यहाँ आपको दिया हुआ vitamin K vitamin K K K का मत्रक कम हो गया तो आपको रक्त का थक्का नहीं जमेगा रक्त का थक्का नहीं जमेगा एकदम याद रखेगा थक्का नहीं जमता है बहुत important है और ठेक है vitamin K को हम क्या कहते हैं vitamin K को phyloquinone कहते हैं vitamin K को क्या कहते हैं vitamin K को phyloquinone कहा जाता है phyloquinone कहते हैं अब देखे vitamin E vitamin E जो है इसको tocopherol कहा जाता है tocopherol कहते हैं phyrol कहते हैं याद रखना बच्चे और इसकी कमी से क्या होता है नपुन सकता हो जाएगा ठेक है E मैंने बताया, बिटामीन K बताया, याल रखना है, A, D, E, और K, A, D, E, K, A, D, E, K, किसमें घुलनसील, तो वशा में, वशा में घुलनसील होगा, वशा में घुलनसील होगा, वशा में घुलनसील होगा, तो फिर से मैं रिपीट कर देता हूँ RBC की समख्या अगर बढ़ जाएगी तो polycythemia RBC की समख्या अगर क्या होगी घढ़ जाएगी तो ऐनिमीया WBC की समख्या बढ़ जाएगी तो leukemia WBC की समख्या घढ़ जाएगी तो lycopenia Vitamin K की मत्रा अगर कम हो जाती है क्या कहा रहा है दिमलखीत में से कौन सा रोग यरसीनिया पेस्टिस के कारण होता है आसान को सने बच्चे आपको पता है कि पिस्सू इसका वहाग होता है और ये पलेग रोग है पॉस्ट्विडला पेस्टिस या यरसीनिया पेस्टिस ये किसकी वज़े से होगा तो आपको प्लेग हो गया रोग अब देखें एंथ्रेक्स क्या होगा एंथ्रेक्स आपको पता है बेसिलस एंथ्रेसिस रोग होता है ठेके एंथ्रेसिस जिवानू जनित रोग है एंथ्रेसिस होता है ठेके यह पसू में भी होता है और मनुश में भी होता है बच्चे बेसिलस एंथ्र और आपको पता होने चाहिए जीवानू जनित रोग है जीवानू के कडरन होता है और यह जीवानू कोण है तो बैसिलस एंहिसे होगे है मलेरिया यह आपको पता है प्रोटोजोन रोग है और यह तेक आपको प्रोटोजोन रोग है ठंड लगकर बुखार होगा और यह प्लाजमोडियम के कारण होता है और मादा एनोफिलीज मच्छल के काटने से यह रोग होता है और आपको पता होनी चाहिए कि यह जो है यह जो है आपको रत का रत का जो तिल्ली होता है तिल्ली को प्रभावित करने का काम करता है यानि रत को प्रभावित करता है डेंगू बच्चे डेंगू जो है यह भी विसानू जनित रोग है ध्यान में रखेगा विसानू जनित रोग होता है डेंगू विसानू जनित रोग होगा और डेंगो में क्या होता है कि आपकी शरीर में जो platelets की संक्या वो तिल्रिगती से क्या होगा घट जाता है और phlevivirus से यादर कर रखी बच्ची कौन सा वाईरस से होता है तो phlevivirus से होता है और यह Merci वाइरस से होगा और यह प्रोत्पन तो edis, adaptis, मच्छड जब काटेगा दिन के समय में काटा जाता है और आपके सरीर में यह फैलेगा फ्लेबी वाइरस यह फैलता है और यह ति ब्रगती से आपके सरीर के platelets की संख्या को कम कर देता है और आपको एक रोग हो जाता है जिसको डेंगू कहा जाता है त प्रकोप चला हुआ बच्चे प्रायह प्रायह दोचार घरों में आपको मिल यह दोचार घर चोड़ करके घर में आपको अभी डेंगू के पेसेंट मिल जाएंगे जैनरली इसमें क्या है कि आपको मच्छों से दिन के समय मच्छों से बच के रहना चाहिए तब ही जाकर करके इसका क्या होता है रोक ठाम किया जा सकता है बहुत डेंजरस रोग होता है सरीर को पूरा कर देता है यह क्या होता है पहली बार मानब करोना वायरस का पता कब चला था मानब करोना वायरस अच्छा है बच्चे सबसे पहले तो यह देखते हैं कि मानब करोना वायरस है क्या होता है तो कोरोना वायरस सब बच्चे तबाह है इसी से ठीक है बच्चे आपको पता होग कि पूरा जो है जुकेशन सस्ट्म को इसने प्रहवित किया है और कमोवेस, कमोवेस बच्चों के मांसिक छमता को भी इसने प्रभावित किया है, कौन, कोरोना, और यह कोरोना है क्या, तो बच्चे सार्स है, सार्स कोबी टू वायरस के वज़े से, यह हुआ है, सार्स, स-A-R सार्स क्या हुआ, सिवियर एक्ट्यूट रेस्पेरेटरी सैंड्रोम, कोब टू वायरस से, या इसको कोबिड, कोबिड नाइनटीन भी कहा गया बच्चे, कोबिड नाइनटीन वायरस से, यह अत्य ब्रगती से फैला था, लेकिन इसके बारे में पहली बार पता चल चल गया आपको, 1964-65 में, बरतमान सदी की बात अगर करें, तो बरतमान में यह सबसे भयानक आपको, थेकर आओ, उभर करके सामने आए था, लोगडाउन भी लगाना पड़ा, पूरे भारत में, पूरे विश्व में लोगडाउन लगाना पड़ा था, याद होगा आपनों को, और अच्छे तरीके से जानकारी होगी आपकी वहान चायना में एक वहान जगह है वहान से प्रारंब हुआ था इस सदी में और कहा जाता है कोई बता रहें कि चमगादर से हुआ कोई बता रहें कुछ और खाने सुआ कोई कुछ कोई कुछ कोई कुछ लेकिन वोहान इसका में जो सेंटर था वो चायना में वोहान था कहां था वोहान से यह प्रारंब हुआ था यह ध्यान में रखनी चाहिए और यह सीधे आपको याद रखना है चीक से लिगें आपको चीक से एक दूसरी बात क्या है कि आपका जो मून से जो ड्रॉपलेट से निकलते हैं चाहिए वो खासी हो बलगम हो इससे जो निकलेगा आपको ड्रॉपलेट उसी ड्रॉपलेट से यह फैल फैलता है जनरली इसमें छेपिट की दूरी बनाकर रखने की सलाह दी जाती है अगर किसी परकार से आपको कोई प्रॉब्लम हो गया तो मास्क अब भी वर पॉधे के किस घटक को पुस्पन के लिए उद्धिपन प्राप्त होता है तो पॉधे के किस घटक को बच्चे तो याद रखे पतियों को पतियों को पुस्पन के लिए क्या होगा उद्धिपन प्राप्त होता है बच्चे आपको पता होगा कि पॉधा जो है पॉधा पॉ होता है तो पौधा का प्रकासानुवर्ति गति ध्यान दीजे बच्चे पौधे का प्रकासानुवर्ति गति यानि फोटोट्रोपिक मुव्मेंट प्रकासानुवर्ति गति ठेकर यह हो गया यह गृत्वानुवर्ति गति पौधे का गृत्वानुवर्ति गति गृत्वानु गुर्टवानु वर्ती गती ठीक है ध्यान दीजे बच्चे गुर्टवानु वर्ती गती क्या होगा किधर के तरफ होगा तो यह होगा आपको सुर्ज के प्रकास के कारण सुर्ज के प्रकास की वज़त से यह movement आपको किस के तरफ कर लेगा तो प्रकास के तरफ movement कर लेगा औ आचे आपको पता होगा मैं बार बार आपको बताता हूँ कि देखे पुस्पन जो है ये क्या है तो प्रजनन अंग है ठीक है पौधे का प्रजनन अंग कोन होता है तो पुस्प होता है और यहीं पर आपको पता है कि यहीं पर दो भाग होते हैं एक होता पुमंग ये मेल ठी के संपूर्ण जनन होता है तो यह ध्यान में रखना है आपको बार-बार आपसे कुशन यहाँ पर पूछेगा चलिए नेक्स देखते हैं क्या कहा आपको कुशन डबल सलफेशन भारत में डैस के सोधन के लिए प्रियुक्त होता है बचे सलफेशन की बात अगर करेंगे तो सलफेशन किसके लिए किया जाता है तो जनरली सलफेशन किया जाता है ध्यान में रखेगा सलफेशन किया जाता है आपको किसके लिए तो चीनी के लिए किसके लिए चीनी के लिए सलफेशन करते हैं और यह है क्या हम एक तरफ से लिखते हैं चीनी है क्या वाट इस सुगर तो सुगर जेनरली प्राप्त होता है कहां से तो बच्चे सुगर जो है यह सुक्रोज है क्या है सुक्रोज है और सुगर जो है, ये क्या होता है, C12H22O11 होता है, C12H22O11 होता है, और यह आपको ग्लुकोज और फुक्टोज दोनों इसमें मिसरत होते हैं, सुगर आपको जेनरली प्राप्त होता है, केन, केन सुगर होता है, बच्चे, केन मतलब क्या होता है, सुगर केन से प्राप्त होता और Sulfur Sulfur इसमें मिला होता है सुगर में क्या मिला होता है Sulfur तो ये बड़ा dangerous होता है आपको खाने में बहुत सारा तोचारोग, बहुत सारे vomiting tendency, बहुत सारा कुछ प्रारम करेगा और आपके सरीर को प्रभवित भी करेगा तो Sulfur को हटाना है तो ये क्या करते हैं हम लोग Double Sulfation करते है Double Sulfation, ध्यान में रखेगा Double Sulfation ठीक है, किसमें Sulfation क्या होता है तो चीनी से चीनी से ठीक है, चीनी यानि केन सुगर से, चीनी से क्या, Sulfur के मॉलिकूल्स को हटाने के लिए Sulfur के molecules को हटाने के लिए molecules को हटाने के लिए molecules को हटाने के लिए याद रखना बच्चे molecules को हटाने के लिए हटाने के लिए और इसे इसे सुरक्षित करने के लिए सुरक्षित करने के लिए करने के लिए क्या करते हैं दो चीद प्रवाहिद करेंगे इससे, क्या-क्या, बच्चे, एक तो calcium oxide, यानि चूना, और प्लस sulfur dioxide, प्रवाहिद किया जाता है, प्रवाहिद करते हैं, इसे क्या कहा जाता है, इस प्रक्रिया को все, इस उफेशन कहते हैं, इस प्रक्रिया को double cope सुफर की मॉलीकूद को हटाने के लिए double administration किया जाता है, और ज़्यादा से ज़्यादा मत्रा यहां से निकाल लिया जाता है, बच्चे कच्छा तेल जो है ता crude oil, crude oil आपको पता होगा इसका हम प्रभाजी आस्वन करते हैं क्या करते हैं, प्रभाजी आस्वन करेंगे fractional distillation किया जाता है आस्वन करते हैं, प्रभाजी आस्वन करते हैं, और यहां से क्या होगा प्रभाजी आस्मन करने के बाद आपको पेट्रोल, डीजल, टेके पेट्रोल, किरोसीन, डीजल इत्यादी प्राप्त किया जाता है पेट्रोल की गुनवत्ता को ओक्टेन संख्याद वरा मेजट करते हैं टेकर डीजल की गुनवत्ता को सिटेन संख्याद वरा मापते हैं और यहाँ पर देखें खाद तेल है बिटा खाद तेल में असंत्रिप्ता जितना अधिक होगा वो आपके लिए उतना ही अच्छा होगा असंत्रिप्ता बोल रहे हैं यानि अन्सच्छ्छ्छ्छ्छ्छ्छ्छ्छ्छ्छ्छ्छ्छ्छ्छ्छ्छ्छ्छ्छ्छ्छ्छ्छ्छ्छ्छ्छ्छ्छ्छ्छ्छ्छ्छ्छ्छ्छ्छ्छ्छ्छ्छ्छ्छ्छ्छ्छ्छ्छ्छ्छ्छ्छ्छ्छ्छ्छ्छ्छ्छ्छ्छ्छ्छ्छ्छ्छ्छ् जाता है किसका तो खाधे तेल का खाधे तेल का iodine value हम लोग calculate करते हैं तो बच्चे एकदम याद रखेगा कि खाधे तेल की और संत्रक्षता का पता लगाने के लिए उसका iodine value दिकाला जाता है ये ध्यान में रखेगा कोईला आपको पता है जिवास में धन है और कोईला मुख्य रुप से चार परकार के होते है कौन-कौन तो पहला आपको पता है pit जिवास में कोईला कहते हैं lignite याद रखेगा brown coal कहते हैं और आपको उसके बात bituminous, mulaime कोईला कहा जाता है और अंत में आजएए आपको अंतरासाइट सबसे अच्छा कोईला कहा जाता है यानि कारवन की सबसे अधिक प्रतिसत मत्रा की बात अगर करेंगे तो अंतरासाइट में और सबसे कम करेंगे तो वह पीट में होता है तो एकदम ध्यान में रखेगा बच्चे, बहुत important कुस्षन है, इसको करने के लिए किया जाता है, आपको चीनी की सुधता को बरकरार रखने के लिए, उसमें sulfur का molecule साधिक ना हो, उसको करने के लिए किया जाता है, यहां देखेगा, अच्छा कुस्षन है, बचे, पराभेगनी कीरन, पराभेगनी विकीरन, क्या है पराभेगनी कीरन भाई? तो पराभेगनी मतलब UV रेज होता है, और अल्टावेलेट रेज, और आपको मैंने कई बार बताया है, बटावेलेट रेज जैसे ही आए, तो आपके दिमाग में दो-तीन बाते आने चाहिए, इसका खुझ करता कून? रेटर, ठेक है, और UV रेज जो है, अल्टावेलेट रेज जो है, या सूर्ज के, सूर्ज के, सूर्ज के द्वारा, ठेक है, जब प्रित्वी पर आती है, तो उससे पहले ही, ठेक है, ओजोन पर पहले ही, ओजोन परत, ओजोन परत, कहां पाया जाता बच्चे? इस्टेटोसफेर में, क्या कहा? समताप मंडल में, ओजोन परत, समताप मंडल में, इसे अपसोसित कर लेता है, एकदम याद रखेगा, इसे अपसोसित कर लेता है, ध्यान में रखेगा, कर लेता है, किसे? तो ओजोन परत जो है परावेगनी किरण को अब याद रखे बच्चे परावेगनी किरण जो होता मुख्य रूप से तीन प्रकार के होते हैं यूभी रेज मुख्य रूप से तीन प्रकार के होंगे और यह बड़ा इंपॉर्टेंट है आपके लिए क्यों क्योंकि यह कुशन पूछता है बच्चे बहुत जादा पूछा जाता है ठीक है यह तीन प्रकार के कौन-कौन तो यूभी ए यूभी ए ध्यान दीजे यूभी ए फिर क्या हो गया यूभी ए फिर क्या हो गया यूभी सी यह देखिए UBC हो गया यह तीन प्रकार की किरने होती है अब देखिए एक तरफ से बात करते हैं यह UBA जो है इसका तरंगदैर की बात करेंगे तो 400 नानो मीटर से लेकर के 315 नानो मीटर होता है और इसे ओजोन परत अपसोसित नहीं करती है एकदम ध्यान में रखेगा ओजोन लेयर डजन्ट अब्जॉब्ड यह ओजोन परत द्वारा अपसोसित नहीं होता है और यूभी भी अब देखे यह क्या हो गया बच्चे 315 से 280 नानो मीटर हो गया और यह आपको जोन परत द्वारा अंसता अपसोसित होगा और यह ओजोन लेकर आ जाते हैं ठीक अब यूभी सी अब देखे यह कितना होगा बच्चे जनरली यूभी सी जो होता है 280 नानो मीटर से आपको 100 नानो मीटर के बीच होता है 100 नानो मीटर के बीच होता है तो देखे कहां से कहां गया तो आपको यह बड़ा डेंजरस होता है और मनुस के सरीर को जला देता है और मनुस का सरीर इससे क्या होगा बहुत अधिक प्रभाबित होगा तो आपका जो परावेगनी किरन का तरंग देद होगा 100 नेनो मीटर से 400 नेनो मीटर के क्या होगा बीच होगा और याद रखे परावेगनी किरन बड़ा इंपोर्टेंट है हमारे लिए भी कैसे इंपोर्टेंट है आपको DNA फिंगर पिंटिंग में यू भी एक किरन का प्रयो करते हैं आप लोग देखे हैं वे पानी पानी की सफाई में जब आप आरो वेगर अब देखते होंगे तो वहाँ पर यू भी लिखा हो रहता बच्चे तो अल्टा वैलेट किरन गुजार करके हम क्या करते हैं तो पानी में उपद से जिवानू किटानू विसानू को मार द अगर किसी प्रकार से प्रिथ्वी पर आ गया तो यहां पर त्वचा कैंसर या आप क्या कहिए तरह तरह के कैंसर उत्पन करने का काम करेगा नेक्स देखते हैं निमलखित में से कौन सा गुरुभ धर्म आबर साड़नी में बाएं से दाएं घरता है और वर्ग में उपर से नीचे क्या होगा बढ़ता है अच्छी बात है बच्चे हम सब पर बात कर लेते हैं सबसे पहला आयनी करन उर्जा क्या होता है आयनी करन उर्जा या आयनी करन इनर्जी क्या होता है तो आयनी करन उर्जा होता है माल लिजे कि कोई तत्व का परमानू है इसमें एक लेंकर उनकों कि वाहां को देना पड़ेगा टो जितना आठ्ग मात्रा दे रहे हैं उसी उरजा की मात्रा को क्या कहा जाता है वह मात्रद आै एक एलक्टोन को क्या करें बहार निकाल दे एक एलक्टोन को क्या कर दे बहार निकाल दे धनात्मक आयन बन जाए ठीक है तो उस उर्जा की मात्रा को हम क्या कहते हैं बच्चे आइनिकरन उर्जा कहते हैं एकदम ध्यानम रखेगा और आइनिकरन उर्जा आइनिकरन उर्जा स सबसे आधिक किसके लिए, तो आपको फ्रांसिसियम के लिए होगा, और सबसे कम किसके लिए होगा, तो आपको फ्रांसिसियम के लिए होगा, सरवाधिक, सरवाधिक और सबसे कम फ्रांसिसियम, याद रखिए, ऐसे भी छार धात्वों का सबसे कम होता है, और अक्रिय गैस का सबसे अधिक आयनी करन उर्जा होता है क्या होता है यानी करन उर्जा होता क्या है यानि किसी तत्य के परमानु को दी गई उर्जा की वह मात्रा जिससे वह एक इलेक्ट्रोन को बाहर निकाल दे अब देखे दूसरी बात कह रहें क्या है दूसरी बात क्या है तो इसमें एक electron जोडते हैं, तो क्या होगा? थि यह रिनात्मक आयन बनाएगा और इस प्रक्रिया में कुछ उर्जा की मात्रा बाहर निकालेगा, इस उर्जा की मात्रा को हम क्या कहते हैं? तो आपको electron affinity कहते हैं बच्चे, और अब देखे on'd negativity क्या होता है? Electronegativity होता है कुछ तत्तों के परमानू में जैसे fluorine, जैसे आपको sulfur, oxygen, nitrogen में एक electron या एक जोड़ी electron को अपनी और आकरसित करने की छमता पाई जाती है या आकरसित कर लेगा अपनी और इसी छमता को हम क्या कहते हैं विद्द, एहरेनात्मक्त, electron negativity कहेंगे किलियर है बच्चे आनी करन उर्जा क्या होता है किसी तत्तों के परमानू को दी गई उर्जा की वह मात्रा जिससे वह एक electron को अपने कक्छा से बाहार निकाल दे ठीक है और electron बंदूता किसी तत्तों के परमानू को परमानू में जब एक electron जोड़ते हैं तो वह कुछ उर्जा बाहार निकालता है इस उर्जा की मात्रा को electron बंदूता कहते है electron negativity यानि कुछ तत्तों के परमानू में यह गुन पाया जाएगा कि वह एक electron या एक जोड़ी electron को अपनी उर क्या कर लेगा आकर्सित कर लेगा खीच लेगा इसी गुन को क्या कहते हैं बच्चे इसी गुन को कहते हैं electron negativity एक देखिए क्या हो गया यहां उर्जा दे रहे हैं यहां उर्जा दे रहे हैं यहां उर्जा ते दे रहे हैं वह बन गया negative आयन, क्या बन गया, ये बन गया positive आयन बच्छे, positive आयन बन गया, यहाँ आपको electron जोड रहे हैं, अब यह उरजा बाहार निकला बच्छे, और यहाँ बन गया क्या, रेनात्मकायन, electron negativity मैंने क्या बताया, कि electron को अपनी और खीचने की छंता, को ही electron negativity कहेंगे एक जोड़ी एक एक जोड़ी electron और पर्मानुक तरजिया बच्चे पर्मानुक तरजिया जो होती है वो क्या होता है पर्मानुका कक्छा की तरजिया को पर्मानुक तरजिया कहेंगे कोई दिकत नहीं है जरा इस पर देख लीजे अब क्या करते हैं, सबसे पहले IP, IE या IP ठीक है, उसके बाद क्या होगा IP या IE, उसके बाद क्या होगा Electron, Affinity उसके बाद क्या होगा, Electron, Negativity फिर क्या होगा, Atomic Radius, यह देखे बिच्छे और यह क्या होगा, आपको आपको हो गया आवर्त क्या हो गया आवर्त और ये क्या हो गया वर्ग हो गया वर्ग हो गया अब देख लीजे ठीक है आवर्त में जब हम बाएंस से दाएं जाएंगे तो इसका मान क्या होगा बढ़ेगा ठीक है आवर्ग में उपर से नीचे घटेगा एलेक्ट्रोन एफिन इत्वे से कौन सा गुन धर्म आवर साड़ी में बाएं से दाएं घटता है तो ये परमानुत त्रिजिया हो गया और आपको उपर से नीचे जाने पर क्या होगा बढ़ता है तो ये परमानुत त्रिजिया होगी बाकी सब क्या होगा बाएं से दाएं जाने पर बढ़ता है मा भी किते में से किसकी काई वही होती है यह थ्वासा हिंदी में गड़वाण लिखा हूा लेकिन इंगलीज में सही है और यह क्या है तनों को हटा दिजे यह कर दिचे प्रति बन क्या होता कि अ devoted प्रतिबल क्या होता है तो प्रतिबल जो है इस्ट्रेस जो होता है इस्ट्रेस क्या होता है इस्ट्रेस होता है प्रति एकांग छेतरफल पर लगने वाले बल यदि बल नॉर्मली लग रहा हो यह टेंजेंसली लग रहा हो बटे छेतरफल एरिया बटे छेतरफल इसी के अनु या कोई भी बल है, सबका इकाई एक जैसी होगी, ठेक है, न्यूटन होगा, कार्ज, उस्मा, उसके बाद उर्जा, उर्जा, फिर देखिए, उर्जा, फिर क्या हो गया, तो बच्चे बला, घुन, सबका बिमा या मतरक एक समान होता है, बच्चे, सबका बिमा या मतरक क्या ह कि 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 ठील योगी वो सबब्सक्राइब सब्सक्राइब कि सब्सक्राइब कि एबिसी लोग वेपन मेने सब्सक्राइब के बराबर होगा यह आबरती के बराबर नहीं होगा क्योंकि आपको पता है कौनिये वेग की काई आबरती के बराबर होता है कौनिये वेग की काई आबरती के बराबर होगा याद रखना बेटा कौनिये वेग की काई आबरती के बराबर होगा एकदम ध्यान में रखेगा कौ कार्ज, उस्मा, उस्मा, उर्जा, बलागुन, सब का विमा या मत रख्या होगा, बराबर होता है, तो यह ध्यान में रखेगा, कार्ज, उस्मा, उर्जा, बलागुन, सब का विमा या मत रख्या होगा, बराबर होगा, तो यह बातें याद रखेगा, अब देखे, दाब के बड़ी बहुत अधिक मत रख होते हैं पहला क्या होगा ठीक है न्यूटन पर मीटर स्कुर्ड दूसरा क्या होगा पास्कल तीसरा क्या होगा बच्चे तो अगर वाइम लियाद आपकी बात करते हैं तो एट्मोस्फेर चोथा क्या होगा बार भी आर बार पाच्मा क्या होग भी आपको बल का मत्रक होता है तो यह बात है याद रखनी चाहिए आपको नेक्स देखिए पानी में थोड़ी मत्रा में बेकिंग सोडा मिलाने पर उसका pH हो जाता है अब देखिए बेकिंग सोडा क्या है पहले यह देख लेते हैं कैसे बना abanking soda तो backing soda बना दे вспただब्दा किससे बना तो backing soda बना यहां देखिए NaOH sodium hydroxide है यह प्रबल चारक हिए और देखिए यह carbonic acid h2c3 carbonic acid है यह निर不知道 हिस्थिक्र निर्बल आमल है निरबल अमल है यानि प्रबल छारक और निरबल अमल से क्या बनता है तो बच्चे यह बेकिंग सोडा का निर्मान होता है NAHCO3 sodium hydrogen carbonate बन गया यानि क्या है यह तो प्रबल छारक और निरबल अमल से बना तो इसकी प्रकृति कैसी होगी बच्चे तो यह होगा आपको चार की ये लबन या आपको लबन ये बोलते हैं ये होगा ये कैसा लबन होगा तो चार की ये लबन होगा बेसिक सॉल्ट होगा चार की ये लबन होगा बच्चे ये चार की ये इसकी प्रकृति क्या होगा चार के समान होगा चार के समान होगा तेखे मैं ने क्या किया है बच्ची प्रबल छारा को निरबल अमल से जब लबन का निर्मान हुआ तो ऐसे लबन को हम छार के लबन कहते हैं तो यहां देखे क्या हो जागा प्रबल रूप से चारिये गलत बात है ठीक है अहां दुरबल रूप से चारिये दुरबल रूप से चारिये ही होना चाहिए प्रबल रूप से कार्बोनेट का जो पि-एच मान होता हलका सा ठीक हलका सा ङूगा होगा भख बहुत जादा नहीं होगा क्योंकि नबन है चाहिए यह दुरबल चाहिए होगा अगर यह अगर तब ये प्रबल चारी होता लेकिन ये दूर्बल है दूर्बल चारक और निर्बल अमसे बना है लबन है इसलिए ये क्या होगा तो दूर्बल प्रकृति का होगा कैसा प्रकृति होगा तो दूर्बल प्रकृति हो जाएगी यानि आपको टेकर स्ट्रॉंग नहीं होगा ये वीक हो जाएगा, क्या होगा, वीक होगा तो एकदम ध्यार में रखेगा, पानी में थोड़ी मत्रा में वैकिन से उटा मिलाने पर उसका पी-एच होता है दुरबल रूप से छारी हलका सा हलका सा, जो है, वो साथ के बाद होगा, साथ हो, साड़े आठ हो, तो एट पंट टू, एट पंट थी के आसपासम को लगता है, इसका पी-एच मान होना चाहिए बच्चे, इसलिए, या क्या होगा, तो दुरबल चारी के हो जाएगा, तो एकदम क्लियर है, याद प्रबल अमल और प्रबल चारक, याद रखिए बच्चे, प्रबल अमल और क्या होगा प्रबल चारक से, यदि आपको लबन का निर्मान होगा, ये उदासीन बनेगा, क्या बनेगा, उदासीन लबन, उदासीन लबन बनेगा, उदासीन लबन का निर्मान होता है एकदम ध्यान में रखना है और फिर क्या बोल रहे हैं कि अगर आपको प्रबल अमल है निर्बल चारक है प्रबल अमल और निर्बल चारक निर्बल चारक तब क्या होगा प्रबल अमल और निर्बल चारक से किसका निर्मान होगा तो बच्चे ये निर्मान ह आपको अमलीय लबन का निर्मार होगा अमलीय लबन बने गा और देखिए ठेका बच्चे एकदम याद रखना है अगर यहाँ पर क्या होगा अगर अब बात कर दो फ़िया देखिए ठेका अब बात करने देखें प्रबल चारक रख। और निर्बल लबन से क्या बनेगा प्रवाल चारो का निर्वल अम्र से बनेगा ध्यान में रखेगा ये बनेगा ठेक है आपको क्या बनेगा तो चार की ये लवन बनेगा बेसिक सॉल्ट बनेगा क्योंकि आपको बेटा पता है कि एसी डॉर बेसिस जब आपस में अभिक्रिया करता है तो सॉल् तो यह बाते याद रखनी चाहिए, बार-बार आपसे कोशन पूछेगा, ठेक है, तो बहुत अच्छा कोशन है ये, निक्षे देखते हैं, यहाँ देखे, speaker बदलता है, अच्छा कोशन है बच्चे, ठेक है, हम दो-तिन बाते आपको बता रहे हैं, जो आपको याद रखना चाहिए, यहाँ देखे, उर्जा, उर्जा का रुपांतरन होता है, उर्जा, कभी भी, उर्जा नस्ट या उर्जा नस्ट या उत्पन नहीं होता है, उर्जा नस्ट या उत्पन नहीं होता है, नहीं होता है, एक्दम ध्यान में रखेगा, ठेक है, अब देखे, अब क्या की को हनी चाहरे है मोटरetr work एलेक्टिक मोटर यह क्या से बच्चे को बद différentes है किस में यह ल का हरा कि चलित shortest की 20 बींट अ कि जेनेरेटर पसंत्रेक अ जू ल आती है फिर आते हैं जेनेरेटर क्या होगा जेनेरेटर जो किसमें बदलेगा तो electrical energy को sound energy में, microphone ये क्या होगा, microphone ध्यान में रखेगा, microphone ये क्या होगा, बच्चे sound energy को बदलता है, किसमें, electrical energy में, तो ये बहुत सारे इनरजी रुपांतरन होते रहता है, यहाँ देखे, speaker बोलना है, तो विदू तूर्जा को ध्वनी उर्जा में, यह द आफ्राफ्राम के पारल्ल ये क्या को राप ऐपरिट करेगा और यह ठेग एलेक्रिकल इनर्जी.......का किसमें हो जाएगा साउंड इनर्जी में कनवर्शन हो गया साउंड इनर्जी में ये कनवर्ट हो जाएगा तो यह दियाद रखना है आपको बार-बार आपसे इस तरह का प्रशन पूछेगा बहुत अच्छी बात आगे बढ़ते हैं निकेल से कौन सा रोग होता है अच्छा कुसन है बच्छी जब भी निकेल के चपेट में कोई बयक्ती आएगा तो इसको एलर्जिक तेके ऐलर्जिक डर्मेटाइटीस याद रसे बच्छी क्या होगा तो मत्त समंधित और इसको क्या बहुतें तरह काम बोलते हैं तो इटाई टिस रोग होता है रोग होता है ध्यान में रखेगा डर्मेटाइटिस रोग होता है यानि उसको डर्मेटाइटिस हो जाएगा अब देखिए दम्मा आपको पता है यह आपके लंग से समंधित रोग है लंग से समंधित रोग है घुटन जदी होता है घुटन जदी ह से पानी में केड़ियों की बहुलता से यहां रोग होता है कि आपको अगर पानी में क्या होगा मरकरी की बहुलता हो जाए मरकरी की बहुलता हो जाएगा तो कौनसा रोग होगा तो मिनी माता होगा कौनसा मिनी माता रोग होता है मिनी माता रोग होगा अगर आपके पानी में अगर आपके पानी में आर्सेनीक की मात्रा बहुत अदित हो जाए, तो ये क्या होगा? तो यह किसी भी प्रकार कांसर उत्पन करने का काम करेगा, बचचे. इसलिए पानी में किसी भी प्रकार का cancer उत्पन करता है, बहुत important है बच्छे, यहां देखें तचा सोथ, यानि निकल से कौन सा रहु होगा, तचा सोथ होगा, और निकल के प्रफ़व में जब तचा आ जाता है तो allergy होगा, तचा समंधी allergy होती है, और तचा पर उजले उजले दाग पढ़ जाते हैं और इसे तचा डर्मेटाइटीस कहते हैं, तो यह ध्यान में रखिएगा, चलिए आगे देखते हैं, next question, निमलखित में से किस बिटामीन की कमी से तचा लाल और खुजलीदार हो जाती है, बहुत अच्छा कुशन है बच्छे, generally तचा लाल और कुबाल एमीन कहते हैं, यह कुबाला मीन कहते हैं, कुबाला मीन कहा जाता है, यह जो है आपको पता है कि रक्त के निरमान में बहुत आवश्चक होता है, रक्त निरमान में बहुत आवश्चक होता बच्छे, और तो अगर इसकी कमी हो जाए आपके सरीर में, तो आपके त किस तरह का काम होगा बच्चे तो हमारे तोचा में आख या आख या तोचा के नीचे जो है तोचा के नीचे काफी अधिक लाग हो जाता है यह देखिए विटामिन B1 जो है इसको थाइमीन कहते हैं क्या कहते हैं थाइमीन कहते हैं और इसकी कमी से बेरी-बेरी रोग होता है ये भी तुचा से समझ दिते हो गए बच्चे, लेकिन तुचा क्या होगा, इसमें रुखा होता है, रुखड़ा तुचा हो जाएगा, रुखड़ा तुचा होता है, अब देखिए, यहाँ पर क्या होता है, आपको बिटामिन B9, यह फॉलियेट है, यह फॉलिक एसीड है, और इसकी कमी से भी आपको रक्त की कमी हो जाएगी, रक्त की अधिक कमी हो जाती है, अधिक कमी होता है, और बिटामिन B7, इसको क्या बोलते हैं, बायोटीन कहते हैं, और यह बड़ा इंपोर्टेंट बिटामिन B7 है, क्यों इंपोर्टेंट है, तो बच्चे इसकी वज़ और तेक है लेडीज में प्राय क्या होगा संपूर बाल उड़ जाता है पूरा टकला बन जाएगा विक्ति एसे हम भी टकले हैं लेकिन क्या है अलोपेसिया बोलते हैं इसको यानि तो आपको चांद के समान आकार बन जाना यह देखे बाल किसी आस्थान बिसे से उड़ जान कहते हैं और फॉलियेट कहा जाता है बिटामिन बी सेबन को हम बायोटीन कहते हैं सबके कमी से मैंने रोग आपको बता दिया फॉलीक एसीड देखिएगा जनली गर्वती महिलाओं को खाने की सलहा दी जाती है कौन फॉलीक एसीड खाईए आप ठीकर जिससे क्या होगा कि आपके सरीर में रक्त की मात्रा बढ़ जाएगी गर्वती महिलाओं को ज्यादा सलह दी जाती है खाने के लिए फॉलीक एसीड का टेबलेट चली बहुत इंपॉर्टेंट है बच्छे देखते हैं जो सुक्ष वजीब कारवन डायोसाइट की उच्छे सांदरता में विक्स का जाता है कैनोफिल्स का जाता है अब देखिए हाईयर ऑस्मोटिक प्रेसर में जो उत्पन होगा उसको क्या बोलेंगे तो बच्चे तो परासन परासन रागी बोलेंगे परासन रागी बोलेंगे ऑस्मोफिल्स बोलते हैं ऑस्मोफिल्स का जाता है उसको उस्मोफिल्स क कहा जाता है जे रो फिल्स कहा जाएगा यानि आपको जो जिवानू ठीक है मरू भूमी में या कहिए रिगिस्थानी छेत्रों में ठीक है पनपते हैं उसको मरू रागी कहा जाता है जो लबन वाले छेत्रों में उखता है यह अपना डवलप्मेंट करता है उसको हेलियो फिल कहा जाता है जो उच्छे उच्छे परासरन यानो ऑस्मोटिक प्रेसर पर क्या होगा अपने आपको तेक अपने आपको फैलाता है अपने आपको सर्वाइब करवाता है उसको क्या बोलते है उसमोफिल्स कहा जाता है और जो जिवानु याद रखे उच्छे सांधरता में कार अपने आपको सर्वाइब करता है उसको कहा जाता तो बहुत इंपोर्टेंट है यह जीवानु है अलग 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 परिवेस में अलग अलग नाम से संबोधित किये जाते हैं इसको तो यह भी बड़ा इंपोर्टेंट है बच्चे याद रखेगा कैनोफिल्स कहेंगे क्या क मचल के काटनी से होता है इब ला इभी आपको क्या है अब देखे सार्स अभी तरह में बताया था आपको कि यह तैए सवियर एक्यूट acute acute respiratory syndrome होता है यह किसकी वज़ासे होगा यह जनरली सार्स जो है यहां ठेक है यहां भी आपको भी सानू जानीत रोग ही है लेकिन फालेरिया बच्चे यह हलमैं This के कारण होता है और इसमें क्या होगा तो आपको मैं बार बार आपको बताता रहता है कि देख़िए के देखिये के वाउचेरिया ब्रॉण काफ्टी के कारण यह रोग होता है जैनरली यह प्रोटोज्वण डीडीज है हलमन्थस के कारण होता है वोचेरिया, ब्रॉनकफ्टी, वोचेरिया, ब्रॉनकफ्टी, यानि कबक, कबक जनीत रोग है, ब्रॉनकफ्टी, याद रखे बच्चे, ब्रॉनकफ्टी, ब्रॉनकफ्टाई कहिए, तो इसकी वज़ा से यह रोग होता है, तो फाइलरिया इसमें एलिफेंटियेटीस हो जा यह फाइल एरिया है बच्छी तो ध्यान में रखे ए सार्स सेवियर एक्यूट रेस्पारटरिश सेंट्रों में आपको पता है ठीक है अभी तुरहंत मैंने कोबीड बताया था कि देखे कोबीड को सार्स कोब 2 वायरस मैंने कहा था तो ठीक है यह क्या है विसानु जनित लेकिन वाच एरिया वरन कफ्टी यह देखे कवक जनित रोग हो गया तो आंसर कोन हो जाएगा तो फाइल एरिया होगा तो ध्यान में रखेगा इसको आगे बढ़ते हैं एक पतली सोने की पन्नी पर अल्फा कानों का प्रकिर्णन किसकी उपस्तित को सूजित करता है देख एक प्रकिर्णी पर अल्फा किया एक गॉल्ड फोएल फॉइल एक्सपर किया था विचे एक प्रकिर्णी पर औरी किसके द्वरा उन्हों ने बताया क्या कि देखे परमानु में एक केंद्रक होता है परमानु पुणता खाली होता है इन्होंने क्या क्या कंसेप्ट दिया था परमानु पुणता खाली होता है ध्यार में रखे बच्चे पहला कंसेप्ट इन्होंने क्या दिया देखे परमानु परमानु तो होता है परमानु कई होता है रिक्त होता है तो कितना पर्मानु का संपूर धनावेस दूसरी बात इन्होंने क्या कही धनावेस केंद्र में केंद्रित होता है केंद्र में केंद्रित होता है जिसे नाभिक करते हैं नाभिक का सिध्धांत किस ने दिया था तो रदर फोर्ट नहीं दिया था परमानु का संपुन धरवास केंद्र में केंद्रित होता है इसी केंद्र को हम क्या करते हैं तो नाभिक करते बच्ची तो नाभिक का सिध्धांत किसे ने दिया तो रदर फोर्ट ने दिया था और रदर फोर्ट ने ये भी बताया है कि देखिए इलक्टोन नाभिक के चारो तरफ ठीक उसी प्रकार चक्कर लगाता है जिस प्रकार गरह सूर्ज के चारो तरफ चक्कर लगाता रहत होता है तो दो क्वह था आपको पता है एक परवानु एक ऐसे नहीं बच्चे में होता है टॉट这 आप से कुसन पूछेगा चले देखते हैं नेक्स कुसन को निवलकित में से कौन सा लेंस प्रकास की किनों को सबसे बड़े कौन से मोड़ेगा तो अच्छी बात है बच्चे सबसे बड़े कौन से मोड़ेगा ध्यान में रखेंगे बच्चे सबसे बड़े कौन से कौन अधिक होगा ध्यान दीजे बच्चे इसको सन पर क्या कह रहा है कह रहा है सबसे बड़े कून से मुड़ता है तो आपको पता होगा कि पाबर पाबर बराबर क्या होता है पाबर बराबर होता है one better focal length one better focal length होता है पाबर बराबर और ठीक है आपको जिसकी focus दूरी अधिक होग जब फोकस दूरी कम होगी, अधिक कौन कब होगा, जब फोकस दूरी कम होगी, ध्यान दी जब अच्छे, एकनम कंसेप्ट किलियर है, क्या कंसेप्ट किलियर है, कि अधिक फोकस दूरी जब होगी, अधिक फोकस दूरी होगी, तो कौन कम होगा, कौन कम होगा, याद रखना क्या होगा दूरी होगी तो कौन अधिक होगा कौन अधिक होगा कौन अधिक होगा कौन अधिक होगा अब हम पाबर भी बात कर रहें कौन अधिक होगा अब पाबर बात कर लिजिए पाबर पाबर क्या कहा रहा है बच्छी तो अधिक फोकस दूरी होगी कौन कम होगा पाबर पाबर क्या होगा कम होगा कम फोकस जूरी होगी कौन अधिक होगा पाबर क्या होगा अधिक होगा यानि जिसका पाबर अधिक होगा ठीक है वो अधिक कौन से मोड़ेगा यहां देखें ठीक है सबसे अधिक पाबर किसका है तो यह है यह मोड़ेगा सबसे अधिक यानि प्ल पाउर कम होगा और अधिक पाबर होगा इसका मतलब होगा कौन का मान अधिक होगा फोकस दूरी आपको अधिक, फोकस दोरी बहुत-बहुत कम होगी, यह ध्यान में रखेगा, जो मैंने concept पर बताया, यानि power, universally proportional to one-way focus, ठेकर, directly proportional to, क्या हो गया, angle, यह ध्यान में रखेगा, ठेकर, angle, यह याद रखेगा, तो आपको तुरंद कुशन बन जाएगा, चलिए निक्ष्ट देखते हैं, निमलखीत में से कौन सा ऑक्साइड अमली और चारिये दोनों बैभार परदसित करता है, तो बच्चे सबसे पहले हम दो बाते हैं देखते हैं, क्या जी, धातू के ऑक्साइड, धातू के ऑक्साइड, क्या होगा, तो बच्चे धातू के ऑक्साइड होगा, चारीय प्रकृति चारीय प्रकृति ठीक है आपको फिर देख लिए अधातू के ऑक्साइड अधातू के ऑक्साइड क्या होगा अमलिय अधातू के ऑक्साइड क्या होगा अमलिय प्रकृति अमलिय और अमलिय प्रकृति के होंगे और हम बात कर रहे हैं ठीक है अलमुनियम हम बात करें लेड हम बात करें जिंक के ऑक्साइड जिंक के ऑक्साइड यह क्या होते हैं तो उभाय धर्मी होते हैं क्या होते हैं उभाय धर्मी होंगे उभाय धर्मी होते हैं यानि एसीड और बेस दोनों की भाति बेभार करता है अब देख लिजे बेटा क्या होगा यहां पर एक तम ध्यान में रखेगा धातू के ऑक्साइड छारिय प्रकृति कोई दिकत नहीं है धातू के ऑक्साइड क्या होंगे अमलिय प्रकृति को होंगे जैसे एक्जामपल के तौर पर धातू के ऑक्साइड में लिजे ठीक है आपको कैलसियम ऑक्साइड ले लिजे ठीक है जै यह सब क्या होंगे उभैधर में होंगे अमल और छारक दोनों की भाती विभार करता है तो यहां देखिए जिंक ऑक्साइड होगे आपको एकदम ध्यान में रखेगा अब एक चीज़ और ध्यान में रखेगा उदासीन ऑक्साइड कौन-कौन होगा तो उदासीन यानि ना त अच्छारक किसी भी तरह से विवार नहीं करेगा चलिए नेक्स देखते हैं म्यूकोरो माइकोसीस किसके द्वारा किसके कारण होता है अच्छा कुस्तन है बच्चे म्यूकोरो माइकोसीस आप थोड़ी दिन पहले सुने होंगे ब्लैक फंगस रोग ब्लैक फंगस सुने है सुने हो इसी को बोलते हैं मिकोरो माइकोसिस यह यह ब्लैक फंगस रोग है एकदम ध्यान में रखेगा फंगस रोग है यह ठीक है यह क्या करता है यह जो है कहां प्रभावित करेगा यह तवचा यह चेहरा चेहरा नाक आख को प्रभावित करता है नाक आख को प्रभावित क करता है एक्दम ध्यान मी रखना प्रभावित करता है तो किसकी वज़ह से यह फैलता है बच्चे आपको कभग के वज़ह से फैलेंगा मुक्रमाइकोसिस एक परकार का ब्लक फंगस रोग है यह क्या होगा तो बच्छे यह जो है मुझ को यह जो है आग को यह जो है मस्स को यह चेहरा को प्रभावित करता है और याद रखना इसमें क्या होगा तो इसमें जनरली सिम्टम क्या होगे होगा चहरा में दरद काफी ज्यादा दर्द चहरा में डर्द होता है निकवर मैकोसिस की वज़ासे होता है बहुत अच्छी बात आगे देखते हैं नमल खित मेंसे कौन सा अनुवान से किया इन्ग जंडर अच्छी बात है अरे ये क्या बात हुई तो royal aymophilia, royal haemophilia बच्चे इसमें क्या होता है आपको haemophilia में क्या होगा रख का ठका नहीं जमता है है अच्छी बात और क्या होगा और एक और चीज होगा बâtट चाहДа कि आपको ऐट जो रगतके थक특न को बनाने के लिड़े दिम्म मेदार होता है संक्ट एट की कमी हो जाती है ध्यान में रखिएगा इसको । स्थार्यट की कमी हो जाती है अब देखे, जेनरली पाचन, digestive system, कोईसा सिस्टम, digestive system, एक दम ध्यान में रखेए, बच्चे, digestive system आपको हो गया, फिर क्या हो गया, बलगम गया, बलगम, ठीक, आपके, बलगम निकलते रहते हैं, देखेगा, ठीक है, कि खासी से निकलेगा, बलगम बहार, तो पाचन ग्रंथियों से फिर बलगम या कोई भी रस जो है आंतरिक रस ये क्या होगा गाढ़ा हो जाएगा आंतरिक रस क्या हो गया गाढ़ा हो गया ये देखे पाचन बलगम आंतरिक रस गाढ़ा होगा तो गाढ़ा जैसे ही होगा तो ये क्या होगा तो आंतरिक अंगों में जम जाएगा और ठेक्वा को प्रवाह को क्या करेंगा प्रभावीत करेगा इसी के कारण cystic fibrosis का निर्मान हो जाता है फिर पाचक रस या कोई भी बलगम या कोई भी आंत्रिक रस अगर गाढ़ा हो जाएगा तो ठेक्वाद्रिक अंत्रिक पाचकरस है वही तेक गाढ़ा हो जाएगा तो क्या हो जाएगा वहीं चिपक जाएगा चिपकने की प्रविर्ति उसमें आ जाएगी और वो क्या करेगा कि अन्य जो पाचकरस है उसको करेगा जिसके कारण आपको उसका प्रवा वाधित हो जाएगा इसी के कारण सिस्ट्रिक फाइब्रोसिस का निर्मान होता है यह आंत्रिक अंगों को प्रवावित करने वाला एक गंभीर रोग है बच्चे बहुत गंभीर रोग है अब देखिए मॉर्फन सिंड्रोम क्या TN1 जिन में जिन में म्यूटेशन के कारण होता है म्यूटेशन के कारण होता है म्यूटेशन मतलब किसी ने किसी प्रकार से जिन में क्या होगा है म्यूटेशन हो जिसके कारण देखेगा कि हाथ छोटा यह जो पाम है यह छोटा हो जाएगा उंगलिया लंबी लंबी हो जा यानि आपको पैर तो पैर तो छोटा होगा लेकिन अंगलियां लंबी-लंबी हो जाएगी जैनरी या किसकी वज़े से होता है तो FB1 जिन में मुटेशन के कारण यह रोग उत्पन होता है उच्छे रखता आपको पता होगा कोलेस्ट्रॉल में बिर्धी के कारण कोलेस्ट्रॉल में अगर विर्धी हो जाए तब क्या होगा तो चरक्तचाप उत्पन होता है तो बच्छे क्या करा कौन सा अनुवाद से लिंग जेंडर से समझ दीत है तो आपको ठीक है और फिमिल के सहलगनता करान उत्पन नहीं होगा यह म्यूटेशन होता है किसी नगार का लिया जीन के मुटेट के कारण आपको पाम छोटा अंगलियां लंबी हो जाएंगी तो इस प्रक्रिया को ही क्या बोलते मर्फन सिंड्रूम कहा जाता है तो बहुत इंपोर्टेंड ह है बार-बार याद रखेगा तो मज़ा आएगा आपको चलिए नेक्स देखते हैं कुस्सन क्या कह रहा है करा हाइडोजन इंधन से वाहन द्वारा ने मिल खित में से किस सर्जित पदार्त के रुप में निस्कासित होता है देखिए तेक हाइडोजन जब जलेगा हाइडोज वाहन में जलता है तो किसका किसकी उत्पत्ति करेगा तो जल की उत्पत्ति करेगा यह देखिए कहां गया जल उत्पत्ति करेगा मिथेन या जो भी कार्बनी पदार्त हवा में जलेगा तो क्या उत्पन करेगा तो हवा में जलेगा यानि ऑक्सीजन के प्रजेंस में तो यह द्यान में रखिएगा बारबार आपसे को शन पूछा जाएगा तो कर्मा डीकसाइड और जल उत्पन करता है तो जब भी आपको हैद्रोजान बाहन जलेगा तो केबल क्या उत्पन करेगा जलं यह करेगा जल्दBlue क्या है थे हैद्रोजन परक्साइड है तो बच्चे और उंचे दाब पर हम क्या करते हैं कि लौह चूर्ण की उपस्तिती में आपको नाइटोजन और हाइडोजन की जब अभी क्रिया कराते हैं तो अमोनिया का निर्बान होता है बड़े-बड़े कोल्डे स्टोरेज में ठंडा उत्पन करने के लिए अमोनिया का प्रयोग किया आपको पता है तीन वर्ड मैं यूज कर रहा हूँ पहला बॉर्ड दूसरा कॉड ठेक है और तीसरा डिजॉल्ड ऑक्सीजन देखिए प्रती ग्राम जल में जितने ऑक्सीजन घुले हूँ उसे ठेक है आपको क्या कहते हैं एक ग्राम जल में घुले ऑक्सीजन की मत्रा जल कर्बनिक पदार्थों के जो भी चाहरो जी बीत और जीवीद जो भी यह बच्चे वीaste करते हैं को आपको पता है यही वास्विक जल के प्रदुसन को बताने वाला कारक होता है बच्चे कोड ही अब देखें बाड बाड क्या होता बैलोजिकल ऑक्सिजन डिमांड हो गया और बच्चे जितने भी जिवित पदार थे जल में उसके आवस्यक रुप से जीने के लिए आवस्यक ऑक्सिजन की मांग को हम क्या करते हैं तो बैलोजिकल ऑक्सिजन डिमांड करते हैं एक दम ध्यान में रखेगा जितने भी जिवित पदार थे जितने जिवित पदार थे जिवित पदार थे जिवित पदार थे हैं ठीक है उनके उनके जीने के लिए उनके जीने के के लिए आवश्चक oxygen के लिए आवश्चक oxygen को हम क्या कहते हैं तो बच्चे बार्ड कहते हैं और ठीक है आपको बार्ड ज्यादा होगा तो जल प्रदूसित होगी बार्ड ज्यादा है जल प्रदूसित होगा और जल प्रदूसित होगा और जल प्रदूसित होगा और जल प्र जल प्रदूसित नहीं होगा, जल प्रदूसित नहीं होता है, ध्यान में रखेगा, जल प्रदूसित नहीं होता है, बच्चे एकदम याद रखना है, कि जल के प्रदूसित को मापने के लिए हम बाड का मान मापते हैं, बाड का मान अगर अधिक होता है, तो जल क्या होगा, प्रदूसित होगा बॉट का मन बहुत अधिक तो जल बहुत अधिक प्रदूसित होता है तो एकदम ध्यान में रखेगा यहां देखिए नैट्रोजन आपको पता है नैट्रोजन N2 खोज करता है रादर फोर्ट क्लोरीन यह जो है हरिक पीली गैस होती है या हेलोजन है और ओ यहां देखें, सबसे पहले हम soda canch, soda glass, यह किसका बना होता है, यह sodium silicate होता है, एकदम याद रखें बचा, होते हैं यह खिड़की regarder कि हम लुग लगाते हैं या काच का गलास बनाते हैं काच के बरतन भी बनाते है है लेकिन अब बरत तो अलग अलग प्रकार का बरतन होगा है जेक है देहां दिछे बुख क्रुक्स कांच बोलते हैं जनरली यह परावजनी किरनों को रोकने का काम करता है यह परावजनी किरनों को रोकने का काम करता है इसमें क्या होता है तो इसमें ध्यानम रखेगा इसमें क्या होगा तो सीरियम ऑक्साइड का प्रियोग होता है बच्चे यह बराबर पूछता है Serium Oxide का यूज करेंगे Serium Oxide का यूज करते हैं और ये क्या होता बच्चे ये जो है आपको धुप चसमा में यूज होता है परावजनी किरुनों को अपसूसित करता है धुप चसमा में हम इसका प्रियोप करते हैं कुरुक्स काच का अब देखे अब आते हैं पैरेक्स काच कौनसा काच पैरेक्स काच आते हैं और ये क्या होता है तो पैरेक्स काच जो है ये बोरो सिलिकेट इसमें होता है बोरो सिलिकेट और या उच्चे ताप पर उच्चे ताप पर कोई खास प्रभवा नहीं पढ़ता है प्रयोक साला बरतन में इसका प्रयोक करते हैं और अंत में आईए जेना काँच सबसे अच्छा काँच कुन होता है तो जेना काँच होता है बच्चे इसमें जिंक और बेरियम बोरो सिलिकेट होता है जिंक और बेरियम बोरो सिलिकेट इसमें होगा और इसका इस पर अमल और छारक का कोई प्रफ़वा नहीं पड़ता है तो जनरली अमल और छारक को रखने के लिए सबसे अच्छा काँच ध्यान में रखेगा सोडा कांच, त्यूदियुम सिलिकेट सिंपल कांच बनाने में त्यूदिय कहांच, धुग चसमा बनाने में सिरियम आकसाइड होता है और प्रियोक साला बरतन बनाने में यह निवी उचिता आपको सहन करे, उसको बनाने के लिए हम लोग किसका यूज करते हैं तो पारेक्स कांच और जेना कांच आपको पता है जिंक बोरो सिलिकेट सबसे अच्छा कांच होगा अब देखे एक उसन में क्या कर रहा है कांच परावेग नहीं किरणों को तो कुरुक से कांच याद रखे धुप चस्मा में इसी का प्रयोग हम लोग करते हैं बहुत इंपॉर्टेट है बेटा सोडा ग्ला सोडियम सिलिकेट कांच सिंपल कांच हो गया है बार बार आपसे पूछेगा कि सबसे अच्छा कांच को तो सबसे अच्छा कांच कौन होगा तो ये हो जाएगा आपको याद रखना है जेना कांच सबसे अच एरिथ्रोपोटीन का उत्पादन कहां होता है बच्चे बड़ा अच्छा कुस्सन है एरिथ्रोपोटीन जो है यह कहां से होगा उत्पादित तो यह होगा ब्रिक से उत्पादित होता है ब्रिक से अब आप बोल सकते हैं कि सबार क्या हर्मोनों उत्पादित होता है ब्रिक से तो हाँ बच्ची, ये ब्रिक से उत्पन होगा, और ब्रिक में कहां होगा, पेरिटिब्यूलर से उत्पन होगा, पेरिटिब्यूलर से उत्पन होता है, आप पूछ सकते हैं मेरे से, कि सर ये काम क्या करता है, तो अरिथ्रो प्रोटीन क्या करेगा, तो यह यह RBC के को ध्यार में रखेगा RBC के उत्वादन को प्रभावित करता है यानि it increases the increases the number of RBCs उत्वादन को क्या करता प्रेरित करता बच्छे और इसी के वज़ा से प्रेरित करता इसी के वज़ा से आपको क्या होगा तो आपको अधिक से अधिक मत्रा में और बी सी उत्पादित होगा अस्थि-मज्या से क्या पर उत्पादित होगा आपको WBC भी होगा और प्लेटलेट्स भी होगा प्लेटलेट्स भी होता है कहां पर उत्पादित होगा तो ठेक है आपके अस्थी मजास होगा प्लिहा याने स्प्लीन इसे रक्त का कब्रगाह कहा जाता है रक्त का कब्रगाह कहा जाता है ध्यान में र उतपादन करता है बच्ची तेक अस्थी मज़ा में भले ही उतपादित होगा तो मेगा करियो साइट्स जो है प्लेटलेट्स के उतपादन प्लेटलेट्स का उतपादन करता है तो मेगा करियो साइट्स करेगा ध्यान में रखेगा तो बनता है कहां पर तो ये बनता है प्ले का क्लोरी का साइड़ प्रोडी एस प्लेट जू सफ्लेटर ईेजerta ग्रिंटट इंहें का पर प्रडीजर होता है तो होता है अस्थान हो गया अस्थी मज़्या में लेकिन कौन सिसको उत्पाद これकरता तिमेगोả कारीयोसाइड इसको उत्पादित करता है तो ये ध्यान में रखनी चाहिए आप लोगों को, चलिए, नेक्ष्ट कोस्टन देखते हैं, अस्तिस अस्ति, तो असान कोस्टन है बिड़ा, क्यों हो हो, क्यों हो, क्यों हो, क्यों कि मैं बार-बार आपको बताता हो रहत तो औंस्थि ध्यान में रखे बच्चे वोगन लिगामेंट मतलब क्या होता सनायू क्या होगा सताई तोको फश्सको कौन is online or और डता कौन जोड़ेगा तो पेशी और अस्थी को जोड़ेने का काम कोन करता है तो टेंडन करता है तेंडन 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 करता है और अस्थी को जोड़ेने का काम कोन करेगा तो लिगामेंट करेगा तो ध्यान में रखेगा पेसियां, आपके सरीन में पेसियां होती है, लगबग, ठेका, 649 पेसियां हमारे सरीन में पाई जाती है, तरह तरह की पेसियां होती है, बच्चे, जुड़ती है, उस जगा को हम क्या कहते है, तो जुड़ती है, और यही पर बोन मेरो पाया जाता है जो RBC और WC के उत्पादन को प्रभावित करता है तो ध्यान में रखेगा चले नेक्ष देखिए मोच किसके खिचाओं से उत्पन होता है तो मोच जनरली सनायू लिगामेंट्स के खिचाओं के कारण उत्पन होता है बच्चे अस्थी तूट जाता है तो यहां यहां ट्राइक केल्सियम फॉस्फेट के बने होते हैं कौन बच्चे तो आपका जो अस्थी है वो बना होगा उपास्थी काटिलेज का आ जाता है बच्चे मुलाइम कोमल संजो जी उत्तक होता है तो कोमल संजो जी उत्तक होगा यह होता है कौन तो अपास्थी होता है आप देखेंगा कान हमारा मुड़ जाएगा यह देखें मुड़ रहा है यह किसका बना हुआ है तो अपास्थी का बना हुआ है मेरा आ नाक मुड़ कुसा का सेबन करने पर कि पशात किसी व्यक्तिक की मस्तिस का कौन सा वाग सबसे पपर प्रभावित होता है यानि आपका cerebellum प्रभावित, movement प्रभावित होती है ठीक है, गती प्रभावित होती है यानि आपका movement प्रभावित होगा बच्चे और ये cerebellum की वज़ा से होता है अब देखिए, यहाँ पर देख लिए cerebrum ये क्या होता है तो बुद्धी, विवेक, ग्यान का केंद्र बिंदु होता है एकदम ध्यान में रखेगा ग्यान का केंद्र बिंदु होता है बच्चे, बहुत important है केंद्र बिंदु होता है कौन तो आपको cerebrum जबकि पौंस वेरियोलाई ये कहाँ करता है स्वसान दर और आपको ये भी ध्यान में रखना है मेडूला अबलंगेटा तो अच्चिक क्रियाओं का नियांतरन कोन करता है अनेच्चिक क्रियाओं का नियांतरन कोन करेगा मेडूला अबलंगेटा रिफ्लेक्स एक्सन रिफलेक्स अक्सन का नियंतरन को करता है ताने चिक क्रियाओं का नियंतरन करता है आपको मेडूला अबलंगेटा करता है ठीक है तो ये बाते याद रखेगा बार बार आपसे खुशन पूछेगा सरीबेलम सरीड के गती को प्रभावित करता है सबसे पहले कोई बेक्ति अगर सराब पीता है तो उसके सरीड के मूवमेंट को प्रभावित होता है उसके बाद उसका देखेगा दिमाग भी खराब होगा और फिर बोली खराब हो जाएगा उसका यानि सराब के पीने से दोनों प्रभावित होते हैं सेरिबेलम और सेरिब्रम दोनों प्रभावित होगा बच्चे तेगा और सराब क्या होता है तो इथाइल अल्कोहल होता है क्या होगा इथाइल अल्कोहल होता है यहां देखे ऐलर्जी के समय कौन सा हार्मों का हार्मों दिया जाता है तो बच्चे के समय कार्टी सोन दिया जाता है और अलर्जी है क्या निट पर यह किस के वज़ा होता है और हिस्तामीन कहा से उत्पन होता है तो मास्ट सूथ से उत्पन होगा एक्ड़ म ध्यानु ना रखेगा। हिस्टामीन की वज़े से आपको क्या होगा एलर्जी होता है यह देखे एक दम याद रखेगा किसकी वज़े से होगा हिस्टामीन की वज़े से आपको एलर्जी होता है और यह हिस्टामीन कहां से उत्पन होता है तो मास्ट से उत्पन होता है मास्ट से उत्पन होता है अब बोटके तण। के समय network chia होगा से जोको तो पच्छे याद रखनी चाहिए आपन्सार क्या होगा काटिसोन allergy किसकी वज़ा से तो histamine के कारण होता है ये कहां से सरावित होता है तो master cell से सरावित होता है और फिर मैंने बताए अंतरदोगुना होता है जाएगी बच्चे Newton's cooling law का यह सवाल है Newton's cooling law क्या आता है Newton's cooling law काता है कि देखिए देखिए ठेकर आपको तापमान के च्छाई की दर यानि T1-2 बटटी यह proportional होता है ठेकर औसात तापमान किसी वस्तू के औसात तापमान का ठेकर ऑसात तापमान एबंग उसके वाइम मंडल के तापमान के अंतर का वह क्या होगा समानुपाती होगा तो बच्चे जितना ज्यादा आपको तापांतर दुगुना हो जाएगा तो उसमा के हानी की दर भी दुगुनी हो जाएगी यानि आपको क्या कहा रहा है तेक है कि आपको तरहलर उसके आसपास के बीच का तापांतर य होगी यानि कहने का अर्थ है तापांतर तापांतर ठेकर जितना होगा वह समान पाती होगा उसमा च्छै की दर की च्छै की दर का समान पाती होगा यानि तापांतर किसी वस्तु का तापांतर उसके उसमा च्छै की दर का क्या होता है समान पाती होता है तो तापांतर दोगु closed system का आइतन इस्तिर रहता बच्चे आइतन इस्तिर रहगा तो आइसो कोरिक कहेंगी आइसो कोरिक यहाँ देखे आइसो कोरिक यानि भी भी कॉंस्टेंट भी नियत और आपको भी नियत और आपके आइतन में अंतर भी 1-2 क्या होगा सुनने होगा आइसो बारिक क्या होगा आई सो बारिक इसमें क्या होगा बच्चे पी नियत और क्या होगा तो दावांतर दावांतर में पी और मैंस पी टू बराबर क्या होगा जीरो होगा ठीके एडियाबेटिक इसमें क्या होगा तो एडियाबेटिक में क्या होगा उसमा उसमा ये आपको नियत होगा उसमा निय से आपको तापमान यहां नियत हो जाएगा तापांतर सुनी के बाराबर होगा याद रखेगा बारबर कुसन आप सेपह-उस रहा सब्सक्राइबा कि सम्पारा अधनिक हो दि मी धीमी गती से होता है धीमी गती से धीमी गती से और आपको रुधोजन प्रक्रिया जो है वो तिब्र गती से होगा कैसा होगा तिब्र गती से होगा काफी फास्ट होगा बच्चे तिब्र गती से होता है और यह ठीक है पीवी टूदी पावर गमा बरावर कॉंस्टेंट होग अच्छी बात है और यहां निस्कर से निकाला कि ताप का परमसुन मैनस 273.15 डिग्री सेल्सियस होता है इसलिए इन्हें के साथ सम्मानित किया जाता और यह कहा था किसे नहीं बच्चे तो विलियम थॉम्सन ने विलियम थॉम्सन ने विलियम कुक्स ने क्या थोड रेज की के सोड़त की ती जब कि है रहां के ने आपको याद हो क्या था सेल मतलब मतलब कोशी का सेल की खोड के सेल की खोड की थी तो सेल की खोड की थी अगयोई अब देखिए परम सुन्य ताप मैनस 273.15 डिग्री सेल्सियस होता है इसी को जेजिरो केलवीन या परम सुन्य ताप कहते हैं और यह क्या हो गया मैनस 273.15 डिग्री सेल्सियस हो गया तो यह ध्यान में रखनी चाहिए आप लोगों को बार बार इस तरह का कुछन पूछेगा सेल की खोज किसे ने की तो रबर ठुक ने किया था बहुत इंपोर्टेंट है बार बार इस तरह का कुछेगा आपसे नेक्स देखिए निमलकित में से कौन सा बिदू चुमब के तरंग नहीं है पहले देखते हैं बिदू चुमब के तरंग कौन है बच्चे एक दम याद रखें बहुत इंपोर्टेंट कुस्टन है ठीक है एलक्टो मैगनेटिक वेब है कौन-कौन है भाई तो यह है सबसे पहले गामा उसके बाद क्या हुआ एक्स की रण गामा एक्स उसके बाद क्या होगा यू भी मतलब परावेगिनी की रण यू भी रेस चौथा नमर सफ़ें हो गहाया माइक्रोवेव चौण माइक्रोवबर साथ मा हो गया रीडियो तो कितने हो गए यह गए आपको साथ विदु चुक्रास तरंग होते हैं कौन-कौन गामः इप्स यू भी फिजिब्ल आई- Post राधन कैसे याद रखंगे तो आपको याद रखने के लिए हम तरीका बताते रहते हैं आपको रेगुलर गामा ऐक्स यू अब्रति का मान क्या होगा घट जाए गा रखेंगे तो आभी ती का मान क्या होगा घट जाएगा एक दम ध्यान में रखियेगा ठीक बार-बार हम बताते रहते हैं अब देखे आपको फिर कौन नहीं है MW, MW नहीं है, कौन-कौन नहीं है, तो सबसे पहले है आपको कौन, तो बच्चे अलफा, उसके बाद कौन है, बीटा, उसके बाद क्या है, एनोड, इसके बाद क्या है, बच्चे, अलफा, बीटा, क्या थोड, एनोड, फिर क्या हो गया, एक और रेज लेते है अलपा, बीटा, कैथोड, एनोड, हाँ फिर और रेज लिजे, जैसे कोस्मिक और ध्वानी तरंब, ध्वानी में सब, ध्वानी रेज, वेपस, वेपसुप। यह ध्यान में रखेगा audible, infrasonics, ultrasonics यह आपको क्या है तो आपको विदू चुम्ब के तरंग नहीं है एकदम repeat कर लिजे कौन-कौन विदू चुम्ब के तरंग नहीं है alpha, beta, cathode, anode फिर कौन ध्वानी तरंग में तीनों और cosmic kiran अब देखिए इसमें क्या होगा answer बच्चे क्या थोड रेज यह विदू चुम्ब के तरंग नहीं है answer क्या हो जाएगा यह answer होगा चलिए आगे बढ़ते है 1897 में में electron की खोज किसे नहीं की थी तो 1897 में में electron की खोज करने का काम किया था जजे थॉंसन ने मैं बार बार आपको बताता रहता हूँ कि देखिए आपको अगर बात करें हम electron electron का नाम दिया था किस ने electron का नाम दिया था stony ने stony खोज किया जजे थो जजे थॉंसन जजे थॉंसन और बच्चे estaba electron electron जो है इसके बारे में आवेस की गनना, एलक्टोन के आवेस की गनना, मिलिकन ने किया था, आवेस की गनना किस ने की थी, मिलिकन ने किया था, ओयल ड्रॉप एक्सपेरिमेंट के द्वारा, मिलिकन ने किया था, इसके द्वारा, बच्चे इन्हों ने किया था, ओयल ड्रॉप एक्स करवे रहा है एडिसन ने क्या किया था बल्व की खोज़ कि थी भल्व का whether निर्मान किया थो यसा बात नियाद रखे का इलेक्ट्रोन पोर्टोन और न्यूट्रून तीनो न्यूट्रोन की ख़ोज जेजे, जेम्स चैडविक ने किया था, ठीक है, आपको प्रोटोन की खोज, रधर फॉर्ट में बार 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 बता रहता हूँ, लेकिन एनोट की खोज की थी, किसमें, तो गोल्डे स्ट्रीन ने किया था, बाद में, रधर फॉर्ट ने बताया कि देखें, एनोट की रधर तो ये बाते याद रखिएगा, बार-बार आपसे प्रशन पूछेगा, आगे देखते हैं, अल्फा कनों के बारे में ने लिखीत मज़ा कौन सा, कौन सी बात असकते हैं, अल्फा रेज, ध्यान देजे बच्चे, अल्फा रेज, क्या हुआ, सबसे पहले, या हिलियम आयन है, एच्ची 2 प्लस आयन होता है, दूसरा, आयनी करन चमता अधिक होती है, आयनी करन चमता क्या होगी, अधिक होती है, वेधन चमता इसकी कम होती है, और यह क्या है, तो हिलियम आयन पहले ही मैंने बता दिया, या हिलियम आयन है, और गती जूर्जा इसकी अधिक होती है, सबसे अधिक गती जूर जाओगी वेग जो है वेग वेग एक बटर दस गुना प्रकास का वेग होता है सी प्रकास का वेग है ठीक है तो बच्चे क्या है अल्फा किरन हिलियम आयन होता है अब यहाँ पर आईए इसकी उच्छ आयनी करन च्छमता होती है आयनी करन च्छमता उच्छ होती है उच्छ वेधन च्छमता यह गलत बात है सबसे अधिक वेधन च्छमता किसकी होगी तो गामा की उसके बाद बीटा की उसके बाद अल्फा की यह ध्यान में रखेगा सबसे अधिक वेधन च्छमता सरवाधिक वेधनचम्ता सरवाधिक वेधनचम्ता किसकी होती है तो गामा की होती है यह ध्यान में रखेगा चले, next question देखते हैं निमिलखीत में से कौन सी किसी परमानू के केंद्रक के अंदर इस्तित होता है तो बच्चे परमानू यह परमानू है पर्मानू के केंद्रक में क्या होगा न्यूट्रोन और प्रोटोन होगा वाहक अक्षा में अलक्ट्रोन चक्कर लगाता रहता है अब देखें पर्मानू पर्मानू के केंद्र में केंद्र में न्यूट्रोन पथा प्रोटोन इस्थित होते हैं होते हैं एलक्टोन वह है कक्षा में चक्कर लगाता रहता है कक्षा में चक्कर लगाता रहता है एकदम ध्यान में रखेगा कुछ है नहीं लगाता रहता है देखे काया हो गया और इसे ही न्यूट्रोन और प्रोटोन को समलित रूप से हम क्या बोलते हैं न्यूक्लियोन कहते हैं एक NDTNB, यहां देखिए, प्रोटोन और नूटोन यह किसके होगा है , नाभिक मे इस्थित होगा परमानु के केंद्रक के अंदर कौन होता है í प्रोटोन और नूट्रोन नूट्रोन जोता है मैं बार-बार आपको बताता रहता हूँ इस बल को हम नाविकिये बल कहते हैं और यह एक विशेस प्रकार के कनो का उस सर्जन करता है जिसको हम मिसन पार्टिकल कहते हैं कौनसा पार्टिकल कहते हैं मिसन पार्टिकल कहते हैं ध्यान में रखेगा आगे देखते हैं FE के नुकलियस में 26 प्रोटोन होते हैं कोई बात नहीं FE 2 प्लस आयन में Electrons की संख्या कितनी हो देखे जितना प्रोटोन FE चुकि ये उदासीन है उदासीन परमानू है कौनसा? उदासीन परमानू है जब भी उदासीन परमानू होगा तो नमबर ओफ Electrons बराबर Number of Protons हो जाएगा Number of Protons हो जाएगा यानि आपको Proton और Electron की संख्या यहां क्या होगी? बराबर होगी और FE 2 प्लस की बात करने FE 2 प्लस में FE 2 प्लस में इसमें 2 Electron इसने त्याग दिया है तो 26 में से 2 त्याग दिजिए क्या हो जाएगा? आपको 24 Electron हो जाएगा यानि 24 हो जाएगा? ठेक है? यानि Electrons के संख्या कितनी? 24 होगी तो ध्यान में रखियागा कि FE उदासीन परमानू है और इसमें से 2 Electron निकाल दिजिए तो 24 Electron यहाँ पर होगा नेक्स देखिए निमलखित विकल्पों में किस तत्य के परमानू के वाहरी कक्षा में एक साधिक Electron होते हैं तो बच्चे एक साधिक Electron की बात कर रहे हैं लिथियम, सोडियम, पहले तो Hydrogen ले लिजे Hydrogen, Lithium, Sodium, Potassium, Rubidium, Cesium, Francisium यह सभी छार धातू है कुँसा? छार धातू है Hydrogen नहीं होता है लेकिन उसको भी हम रख रहे हैं छार धातू है ठीक है? सबके अंतिम कक्षा में एक Electron होगा अंतिम कक्षा में क्या होगा? एक Electron एक Electron होता है ठीकिन यहां आते हैं क्या? सोडियम Hydrogen, Lithium तो आही गया, Barium नहीं होगा Barium, ठीक है फिर देखे Calcium, Magnesium यह क्या है? छार यह मर्दा धातू है छार यह मर्दा धातू है अंतिम कक्षा में कितने Electron? तो अंतिम कक्षा में दो Electron होते हैं अंतिम कक्षा में क्या होगा? दो Electron होगा अंतिम कक्षा में दो Electron होगा दो Electron होते हैं एकदम याद रखे बच्चे कितने Electron होगे? तो दो Electron होता है तो याद रखेगा इसको यह बार बार आपसे कुछन पूछेगा नेक्ट कुछन देखते है निली काली स्याही से रंगों को अलग करने के लिए आप किस प्रते करण तेक है तकनीक का प्रियो करेंगे देखे आप केंद्री करण में क्या होता है तो आप केंद्री करण में क्या होगा दूद से मलाई निकालना, इसमें क्या होगा, सेंट्रिफिगल फोस लगता है बच्चे, क्या होगा, सेंट्रिफिगल, अपकेंद्रिय बल लगता है, अपकेंद्रिय बल कार्ज करता है, बल कार्ज करता है, एक दम ध्यानम रखना है, इसमें क्या होगा, दूद से मलाई बहा किया जाता है संघनन करते हैं वास्पी करन करते हैं बच्चे एक गम ध्यान में रखेगा वास्पी करीट करेंगे फिर जाकरके संघनित करेंगे तो पदार्थ आपको अलग हो जाएगा कुरूमेटोग्राफी में क्या होता है तो यह जो है यह इसमें अधिसोसन विधी द्व को अधिसोसन विधी द्वारा जाब अलग किया है अलग-अलग अस्थानों पर अलग-अलग पदार्थों के अब सोसन चमता में अंतर को अधिसोसन कहा जाता है क्या कहते हैं अधिसोसन प्रक्रिया के द्वारा हम इसको क्या करते हैं अलग करने की प्रक्रिया अपनाते हैं कि आपको सीधे ठोस से गैस में परिवर्टित कर दिया जाता है, इस प्रक्रिया को अधिसोसन कहते हैं, उर्धपातन कहते हैं, जनरली अमोनियम कुलोराइड, ठेका अमोनियम कुलोराइड, NH4CL, नौसादर, या कपूर, ये सब का क्या होगा, तो बेंजीन, एंथरासीन, ठे और या नाभिक के चारो तरब चक्कर लगारता रहता है, बच्चे, इलक्टोन के कारण ही आपको रिनावेसित करें, इलक्टोन के कारण ही आपको रासाइनिक गुन होता है, यानि किसी भी धातू या किसी भी पदात के रासाइनिक गुन, रासाइनिक गुन के होने का अपने नाभिक का सिधान्ध भी दिया था धातू blocko में दरार और खामियों को पता लगाने की लिएनई मिलखित में से किस का उपयोग किया जाता है तो बच्चे ultrasonic waves का प्रयोग करेंगी आपको ultrasonic जिस तरंग की तरंगदैघ यादर कि ilutr Subscribe ultrasonic wave का प्रयोगieurs यहाँ यहां आबरती जो है 20,000 हर्द से क्या होगा अधिक होता है यहां आबरती कितना 20,000 हर्द से अधिक होता है हैपरसोनिक ध्वनी तरंग क्या होता है बच्छा हैपरसोनिक का मतलब होगा हैपरसोनिक का मतलब होगा ध्वनी के चाल से 5 से 10 गुना अधिक अगर किसी की चाल है, अगर किसी वस्तु की चाल, ध्वनी के चाल से 5-10 गुना अधिक है, 5-10 गुना अधिक होता है, किसकी चाल, ध्वनी का वाई में चाल से 5-10 गुना चाल अगर अधिक होता है, तो ऐसे वस्तु को हम क्या कहते हैं, हैपरसोनिक कहते हैं, अब देखे स्रब आपको मा के गर्व में पल रहे बच्चे का पता लगाने के लिए पेट का एक सेरे कराने के पेट के पेट में किसी भी प्रकार के खामियों का पता लगाने के लिए हम लोग किसका प्रयोग करेंगे बच्चे आलचासवने की वेपस का प्रयोग करते हैं तो यह ध्यान में कलरक दो गार्विश में आर्का माना जिरोह कुत हसागा बच्चहें तीए करणे लगक है कि सुने कैलवीन पर अर्धचालक का प्रतिरोध अनन्थ हो जाता है यह यह आपको इंसुलेटर की भाती काम करने लगता है इंसुलेटर इंसुलेटर मतलब क्या हो कुछालक की भाती कार्ज करने लगेगा कुछालक की भाती कार्ज करता है एकदम याद रखे बच्चे भाती कार्ज करता है कार्ज करता है अब देखे प्रतिरोध क्या है तो विद्धारा के मार्ग में अब रोध को हम क्या कहते है प्रतिरोध कहते हैं तो यह अनंत हो जाएगा क्या होगा अनंत हो जाएगा बचे सुन्य केलविन पर आदे चला का प्रतिरोध क्या होगा तो अनंत हो ज रखता है कि अधार पर अधार है तीन प्रकार की यहार सुम्हों करता है निए जो फि'll करता रहा है फ्रीवक्रोंग घ्र और अरदक पाहे है और्द चुसरा हो गया क्या होद्ध पदार्थ हो गया, इसका energy gap बहुत अधिक होता है, लगबग आपको 12-15 electron volt के आसपास होता है, 12-15 electron volt होगा इसका energy गया, 12-15 electron volt होता है, और इसमें कोई भी electron free movement के लिए नहीं होता है, तो पदार्थ की चलकता क्या अधार, पदार्थ कितने परकार के, तो आपको तीम परकार के चालक, ठीक है, उसके बाद कुचालक और अर्धचालक हो गया, मैंने बताया भी थोड़ी दिर पहले, कि देखें, सभी उपदात्व को अर्धचालक नहीं बोलिंगी, ठीक है, चले, निमलकित मैंजे कौन पदार्थ के लिए आवशक ब्रिहत को सकतत है, देखें, पदार् ब्रिहत, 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 मात्रिक तत होता है, ब्रिहत, और इसमें कौन-कौन होगा ब्रिहत में, कार्बन, हाइडोजन, ऑक्सीजन, नेटोजन, फॉस्फोरस, पोटैसियम, ठीक है, केलसियम, मैगनीसियम, और क्या होगा, सल्फर होगा, ये देखें, चार, दूच्छ आजेए फेरस निकल फेरस कोबाल्ट फेरस कोबाल्ट और फिर आजेए ठेक है निकल और एक और लिजे मैगनीज और ये कॉपर इतना तत्व जो है क्या है आपको सुक्ष मात्रिक तत्व है यहाँ देखिए क्या कह रहा है ब्रिहत मात्रिक या ब्रिहत पोसक तत्व कोन होग कारबन हाइडोजन औक्सीजन नैटोजन फॉस्परस केल्सियम मेगनिसेम और सलफर ये क्या है ब्रहाद मात्रिक तर्ट जब कि जिंख लोहा और मेगनी ये सब क्या होगा तो आपको सुख्ष मात्रिक तर्ट तर्ट होता है चलिए निक्ष देखते हैं जब एक एसमें आटोसमल क्रोमजोम में एक अतरिक्त क्रोमजोम आग के जुड़ जाता है तो इससे अनवानसिक विकार को क्या कहा जाता है तो बच्चे याद रखे इसको बोलते हम लोग क्या है तो ध्यान में रखे बार-बार आपको ये कुस्शन पूछेगा और हम लोग थोड़ी सी बाते यहां देखेंगे, क्या क्या कहता है, कैसे कैसे होता है, बच्चे सबसे पहले देखें, पटाउ सिंड्रोम में, बच्चे एकदम याद रखें, पटाउ सिंड्रोम में क्या होता है, कि 18 में, 18 में क्रोमोजोम में, एक संख्या बढ़ जाएगा, क्रोमोजोम से 3 मेन आइं मैक्सिमाम होती बच्चों की बच्चे मर जाते हैं डान सिंड्रोम में क्या होगा तो आपको आपको एक जो क्रोमजोम में एक बढ़ जाता है एक इसमें क्रोमोजोम में क्या होगा क्रोमोजोम में एक बढ़ जाता है एक बढ़ जाता है यह देखिए क्या हो जाएगा एक बढ़ जाता है कौन सा क्रोमोजोम में तो एक इसमें क्रोमोजोम में एक बढ़ जाता है तेक एक क्या होगा तीन हो जाएगा छोटा होगा छोट परबात करने दलूम एक क्रमो सो होता है बच्चे 44 प्लस एक्स हो जायर दियार में रखें कि महिलाव में प्राया होता है 24 ज़ीन होगा यानि आपको क्या और बात्स है बिक्सीतर कें यह लता क्या होने महिलावन में होता है और यहाँ पर क्या होगा कि एक chromosome बढ़ जाते हैं एक X chromosome बढ़ गया यह देखिए X X Y आ गया X X Y आ गया 44 प्लस X X Y हो गया यानि आपको क्या होगा तो महिलाओं में महिलाओं में जेनरली पूरुस के गुन पाये जाएंगे ठीक है तो यह ध्यान में रखिएगा 44 प्लस X X Y आ जाएगा तो यहाँ कहा रहा है कि एक एसमें ओटोसमल क्रोमोजोम में एक अत्रिक्त क्रोमोजोम जुड़ जाता है यह किस अनुआसिक विकारत में होता है तो आपको डाउन सैंड्रोम में होगा फिर से मैं रिपीट कर रहा हूँ पटाऊ सैंड्रोम में 18 क्रोमोजोम में परिवर्तन होता है टार्ना सैंड्रोम में एक X क्रोमोजोम कम हो जाता है क्लिंफेंट्रा सैंड्रोम में एक X क्रोमोजोम बढ़ जाता है तो ध्यान में सबसे पहले कैनेटिक इनर्जी ऑफ गैसे ये जीरो होजाएगा क्या होगा जीरो हो जाएगा उसके बाद खोजेंगे वालिम जीरो सभी गुन समाप्त हो जाएगे सभी गुन क्या होंगे समाप्त हो और पर्म सुनेताप होता कि क्या है बच्चे फर्म सुनेताप होता है जीरो केल्विन यह आपको यह माइनस 273.15 डिगरी सेल्सियस होगा पर्म सुनेताप होगा तो गैसों में आनवी घति घटने लगती है एक प्यांब ध्यान में रखेगा गैसों में आनवी गती गटने लगती है क्या क्या मैंने बता है कैनेडिक एनर्जी अब गैस सुनने हो जाएगा वॉल्यूम सुनने हो जाएगा सभी गुन समाप्त हो जाएगा और यह ताप मन क्या होता है 0 Kelvin या 273.15 degree Celsius होता है चलिए solubility क्या होगा ताप मन अगर बढ़ेगा तो यह बढ़ जाएगा ताप मन अगर बढ़ेगा तो बढ़ जाएगा तो यह क्या होगा बढ़ती है लेकिन आपको ठोस का गलनांग की बात करें तो किसी ठोस का गलनांग जो है उसका सुधता का परिचाया होता है बच्चे लेकिन अगर हम उसको हिमांग की बात करें तो अगर किसी पदात को जमाएंगे तो क्या होगा तो उसके उसमें क्या होगा घड जाता है तो क्या होगा घड जाएगा बच्चे गलनांग घड जाएगा ठेका जिवा के किस भाग में इस्तित होता है बच्चे बड़ा चकुसान है यहां देखी जिवा में अगर हम बात करें जिवा में क्या होगा तो बच्चे सबसे अगला भाग क्या होता है ध्यान दिजे सबसे अगला भाग मीठा होता है क्या होता है तो कड़वा होगा और भाग जो होता है ये तुरंट वाला भाग ये वाला भाग ये वाला कंट के पास वाला भाग बीटर होगा क्या होगा और ये देखे ये क्या होगा तो ये वाला भाग जो होता है जस्ट तुरंट आगे से जस्ट पीछे वाला भाग क्या होगा तो बच्चे सॉल्टी होता है क खट्टा स्वाद बोला है खट्टा स्वाद बोला है Care Care सबसे क्या होगा अगला वाग प्रवlude सबसे अग्रवाग खटे स्वाद के लिए को शिकां GU ट्रीं तो्टे आपके पोला यह मैंने तेक सौल्टी हो गए साहर विटर हो मतलब कण्याइद सार तो क्या होगा पिछले भाग में पार्स भाग में पार्स भाग में अगले भाग में मिठा हो गया पिछले भाग में यह हो गया मध्ध भाग में ने गलत है पार्स भाग ठीक है तो एक दम ध्यार में रखिएगा निद्रारोग किसके कारण होता है तो निद्रारोग ठीक ह लिका बोलेंगे फिस्टो लिका इसके करण पेची सिरोग होता है पेट में मचोड करके ठेक है आपको पेट दर्द करना और जिंजी वेलिस जिंजी वेलिस यह क्या होता पायरिया होता है पायरिया होगा और ट्रिप्नोसमा पैलेडव की वज़द से क्या होगा निद्रा रो तो बच्चे एक्दम ध्याना में रखीए गा पायरिया हो जाएगा थेक्ट है प्लाज्मोडियम की वज़े से मलेरिया होता है एंटरमीवा इस्टॉलीका कि चीज्टिस होगा जिंजी वेलिस पायरिया होता है sleeping sickness, ट्रिपनोस हमा पैलेडियम के करना sleeping sickness होता है और ये मुख्य रूप से या सिसी मक्ही के काटने से होता है लिसमेनिया डोनावानी की वज़़ से क्या हुआ काला अजार हो गया काला अजार, काला अजार रूप होता है और ये बालू मक्ही के काटने से होता है ये बाते याद रखेगा, आंसर हो जाएगा इसका कौन सा, तो बच्चे ये आंसर होगा निद्रा रूट, तो ट्रिप्नोस हमा पहले डम बोलते हैं, तो इसकी वज़े से होता है, sleeping sickness, कौन सा sickness होगा, sleeping sickness होगा, और सीसी मक्ही के काटने से होता है ये बाते हैं और ये आज का जो है आपका महामेराथन यहीं ख़़म करते हैं बच्चे तो फिर से एक बार कल के लिए धेर साइज सुबकामनाएं 15 अगस्त खुब अच्छे से मनाईए लेकिन आजादी तो चाहिए ही चाहिए जल्दी से रो डिसकसन को देखिए अच्छे तरीके से और ज्यादा से ज्यादा लाव उठाईए चलें मिलते हैं निक्सेसन में जायें जावारा है